Hello everyone, welcome to this session. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के हमारे इस सेशन में। RBI Grade B 2023 का जो phase 1 एग्जामिनेशन है वो नाइन्थ ऑफ जुलाई को होने जा रहा है, ठीक है। तो EduTap आप लोगों के लिए कुछ यूट्यूब पे फ्री सेशंस लेकर के आया है। तो क्वांट और रीजनिंग की उस फ्री सेशन वाली सीरीज का ये पहला लेक्चर होगा। मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ इस सीरीज के बारे में। इसमें हम जैसे क्वांट के टॉप 150 क्वेश्चन यहाँ पे आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, वो आपको मैं सोल्व करवाऊंगा, बताऊंगा। और ये जो 150 क्वेश्चन होंगे ये उन्हीं मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से होंगे जो आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो मैं ये दावा नहीं कर रहा हूं कि मैं आपको यहाँ पे कंप्लीट जो सारे चैप्टर्स हैं वो पढ़ाऊंगा, लेकिन मैं आपको इतना जरूर विश्वास दिला रहा हूं कि जितनी भी चीज़ें मैं आपको पढ़ाऊंगा यहाँ पे, जो ये 150 क्वेश्चन होंगे, सेक्शनल कट ऑफ आपकी किसी भी सूरत में नहीं रुकेगी, ये मैं दावा कर रहा हूं, ठीक है। अगर आपने ये सेशंस ध्यान से देख लिए तो आपकी सेक्शनल कट ऑफ नहीं रुकेगी किसी भी कीमत पे, ठीक है। जो भी टॉपिक हम पढ़ेंगे वो कंप्लीट होगा आपको। जैसे आज के इस सेशन में हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन पढ़ेंगे तो आपको इसके बाद क्वाड्रेटिक इक्वेशन कहीं से पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करने होंगे, ठीक है। जो भी हम टॉपिक पढ़ेंगे उस टॉपिक में मैं आपको बेसिक भी बताऊंगा, कंसेप्चुअल भी बताऊंगा, टिप्स एंड ट्रिक्स भी बताऊंगा और साथ में न्यू पैटर्न के क्वेश्चन, PYQ सब कुछ कवर करवाऊंगा। तो अगले एक से डेढ़ घंटे आपको मेरे साथ जुड़े रहना है और आज के इस टॉपिक को देख करके आपको अंदाजा लगेगा कि ये सीरीज आपके लिए कितनी इंपॉर्टेंट हो सकती है। ये 150 क्वेश्चन वो क्वेश्चन है जो आपको मोर देन इनफ हो गए सेक्शनल कट ऑफ करियर करने के लिए, ठीक है। तो लगातार आपको इस सीरीज को देखना है। आपको जो भी आपका रवैया, जो भी आपका फीडबैक होगा वो हमारे साथ चैट बॉक्स में शेयर करना है, कमेंट करके आपको बताना है, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं इस सेशन की, लेकिन मैं ये भरोसा दिला रहा हूं आपको कि सेक्शनल कट ऑफ नहीं रुकेगी। आपको डेली मॉर्निंग 3 दिन वीक में क्वांट और रीजनिंग के लेक्चर आएंगे, मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे। आपको 3 दिन ये लेक्चर्स मिलेंगे वीक में, आप इनको लगातार देखिए। तो 6 लेक्चर हम क्वांट के लेंगे, 6 लेक्चर हम रीजनिंग के लेंगे। आपके लिए बहुत ज़बरदस्त ये चीज़ होने वाली है, ठीक है। तो चलो फिर शुरुआत करते हैं आज के हमारे पहले टॉपिक क्वाड्रेटिक इक्वेशन की। अगर मैंने आपको कहा कि मैं आपको बेसिक से लेकर के बिल्कुल एग्जाम लेवल तक कवर करवाऊंगा और आपको कहीं से भी ये टॉपिक दोबारा पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो मैं आपको वही चीज़ से हम शुरुआत भी कर रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले क्वाड्रेटिक इक्वेशन का एक बेसिक पार्ट समझते हैं। आमतौर पर हमारे एग्जाम के अंदर दो इक्वेशन से क्वेश्चन पूछता है। एक लीनियर इक्वेशन है जो कि बहुत आसान होती है, तो यहाँ पे जो पिछले 2-3 साल से आरबीआई में क्वेश्चन आ रहा है वो क्वाड्रेटिक से ही आ रहा है, बट मैं दोनों में डिफरेंस समझा देता हूँ आपको। जो लीनियर इक्वेशन होती है जिसकी पावर 1 हो, जैसे a x plus b y plus c is equal to zero, यानी जहां पावर 1 होती है किसी इक्वेशन की वो लीनियर इक्वेशन होती है, ठीक है। जैसे आपने लिखा two x plus three y plus five is equal to zero like this, तो ये क्या है, लीनियर इक्वेशन है, ठीक है। एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होती है, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन जिसकी पावर टू हो, a x square plus b x plus c is equal to zero, तो जहां किसी इक्वेशन की पावर टू है वो आपकी क्या है, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है, ठीक है। तो इस इक्वेशन के अंदर पहली चीज आपको ध्यान रखनी है कि ए इज ऑलवेज, कभी भी ए जो है वो नॉट इक्वल टू जीरो होगा, ए की वैल्यू जीरो नहीं हो सकती, ठीक है। तो क्वेश्चन कैसा आता है, आपको क्या करना होता है, किसी इक्वेशन के रूट निकालने होते हैं, ठीक है। अब रूट निकालने में बड़ी परेशानी होती है, आमतौर पर हम रूट रूट्स निकालने के लिए ये फॉर्मूला यूज करते हैं, minus of b plus minus root over b square minus four a c divide by two. तो मैं बताऊंगा इस फॉर्मूले की जरूरत नहीं है, बिना इसके भी हम क्वेश्चंस को बहुत आराम से सोल्व कर सकते हैं, बट इसको भी समझ लो एक बार कि कैसे निकालना है, कैसे करना है, ठीक है। कई बार बहुत सारे बच्चों को सिर्फ बेसिक अप्रोच ही अच्छी लगती है, लेकिन मैं आपको ऐसी ट्रिक बताऊंगा कि बहुत बार आप क्वेश्चन का सीधा दो सेकंड में भी आंसर कर सकते हो, ठीक है। और हर टाइप की वैरायटी ऑफ क्वेश्चन हम कवर करेंगे इस लेक्चर में, ठीक है भाई। तो आपकी जो मॉर्निंग है वो मैं ऐसे टाइम खराब नहीं होने दूंगा, बहुत आपको रियलाइज होगा कि आपने सुबह सुबह बहुत अच्छा सीख लिया है, ठीक है। चलो, तो जैसे कोई हम एक इक्वेशन ले लेते हैं, सपोज मेरे पास एक इक्वेशन है x square minus seven x, ठीक है, plus twelve is equal to zero, ये एक इक्वेशन है। तो इसमें इसको अगर कंपेयर करें तो यहाँ ए की वैल्यू क्या होगी, वन होगी, जो एक्स स्क्वायर के साथ नंबर होगा वो ए होता है, बी की वैल्यू क्या होगी, माइनस सेवन, और सी क्या होगा, ट्वेल्व। तो ये बी होता है हमारे पास, ये सी होता है, ठीक है। तो अब इस इक्वेशन में पुट करोगे तो आपको रूट मिल जाएंगे इसके, माइनस ऑफ बी तो minus of minus seven plus minus root over b square यानी माइनस सेवन का square minus four a one और माइनस सी यानी कि आपका प्लस का ट्वेल्व, ठीक है जी। तो डिवाइड बाय टू ए यानी टू इंटू वन, तो ये माइनस माइनस प्लस का सेवन हो गया, प्लस माइनस रूट ओवर, ये रूट ओवर फोर्टी नाइन और ये माइनस का फोर्टी एट, तो डिवाइड बाय टू। तो यहाँ से आपको मिलेगा seven plus minus one divide by two. तो एक बार सेवन में वन ऐड कर दोगे और एक बार माइनस कर दोगे तो इस इक्वेशन के दोनों रूट मिल जाएंगे। तो एट बाई टू फोर और सिक्स बाई टू थ्री, तो इस इक्वेशन के जो दोनों रूट होंगे वो फोर और थ्री होंगे। बट क्या इतनी बेसिक अप्रोच लगाने की जरूरत थी, या क्वेश्चंस को बहुत आराम से सोल्व किया जा सकता है बिना इसके भी, वो सारी चीजें आप देखो तो थोड़ा सा पेशेंस रखना है आपको, बस मैं आपको वो सिखाऊंगा जो आपने कहीं भी सुना नहीं होगा आज तक, ठीक है, आपने देखा नहीं होगा। ट्रिक्स एक होता है कि यार कि सिर्फ ट्रिक ही बतानी है, और अननेसेसरी क्वेश्चंस पे अगर मैं ट्रिक बताऊंगा जो एग्जाम लेवल के नहीं है उसका कोई फायदा नहीं है, ठीक है। मैं आपको एग्जाम लेवल, मैं आपको पीवाईक्यू भी करवाऊंगा यहाँ पे, तो आप देखना कि यही चीजें वहां भी लागू हो रही है। कैसा क्वेश्चन आता है उस पर अप्रोच कैसी होनी वो महत्वपूर्ण है, आउटपुट महत्वपूर्ण है कि एग्जाम में हमारे क्वेश्चन सोल्व होंगे कि नहीं होंगे, ठीक है। चलो, तो ये आपको बेसिक पार्ट समझ में आ गया कि इक्वेशन कैसी होती है, क्या उसमें एबीसी होता है, रूट ऐसे निकालते हैं। अब कोई क्वेश्चन लेते हैं, देखो जैसे हमारे पास ये एक इक्वेशन है x square plus seventeen x plus seventy two is equal to zero और six y square minus fifty three y plus sixty is equal to zero.
जब एक नॉर्मल सीधी सी इक्वेशन होती है, आसान इक्वेशन होती है, तो उसे सोल्व करना तो हमारे पास सेकंडों का खेल है, लेकिन जब थोड़ा सा मुश्किल आ जाए, वैल्यू बड़ी हो, तो रूट वगैरह निकालने में बड़ी परेशानी होती है। तो देखो, इस क्वेश्चन को सोल्व करने से पहले मैं आपको एक चीज बताता हूं, बहुत जबरदस्त ट्रिक है। क्या कि ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन हमारे पास, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है a x square plus b x plus c is equal to zero, ठीक है। तो इस इक्वेशन के अंदर आपको पता है कि ये ए है, ये बी है और ये सी है। तो जैसे मैं ये दो इक्वेशन है मेरे पास, x square plus eleven x plus thirty is equal to zero, एक इक्वेशन ये है मेरे पास, तो यहाँ पे ये ए है, इस इक्वेशन के अंदर ए की वैल्यू वन है, बी की वैल्यू इलेवन है और सी की वैल्यू थर्टी है। और अगर इस इक्वेशन की बात करूं तो ए की वैल्यू वन है, बी की वैल्यू माइनस ट्वेल्व है और सी की वैल्यू थर्टी फाइव है, ठीक है। तो आप जब भी रूट निकालते हो तो इस तरीके से निकालते हो कि ए और सी की प्रोडक्ट देख लेते हो आप कि यहाँ जो नंबर है ये है, तो सपोज इसके दो रूट अल्फा और बीटा है, तो अल्फा और बीटा की जो प्रोडक्ट है वो वन इंटू थर्टी यानी थर्टी होनी चाहिए, ठीक है। और अल्फा और बीटा का जो सम है वो इलेवन होना चाहिए एक बार के लिए, ठीक है, इलेवन होना चाहिए, बाद में उसका साइन चेंज हो जाता है, ठीक है, क्योंकि जो रूट आएंगे वो अगर यहाँ प्लस दे रखा है तो साइन चेंज कर देंगे। जैसे आप पहले उस पर ध्यान मत दो, पहले सिर्फ इतना सोचो कि आपको दो नंबर ऐसे सोचने हैं जिनका सम इलेवन हो और प्रोडक्ट थर्टी हो। तो मैं कह रहा हूं कि वो दो नंबर फाइव और सिक्स है। इतनी बेसिक कैलकुलेशन तो आपकी होगी ठीक ठाक, इतना तो सोच पाओ ना आप। अगर नहीं सोच पा रहे तो इसको ब्रेक कर लिया करो, ठीक है। थर्टी को ब्रेक कर लिया आपने, जैसे टू से गया फिफ्टीन, फिर थ्री से गया फाइव, तो ऐसे यहाँ पे देखो टू थ्री जा सिक्स, एक नंबर सिक्स है, एक नंबर फाइव है, तो ऐसे अंदाजा आ जाएगा, ठीक है। लेकिन जब इसके रियल रूट लोगे तो दोनों का साइन चेंज हो जाएगा, ठीक है, यानी इसके दो रियल रूट होंगे माइनस फाइव और माइनस सिक्स, और यहाँ जो एक्स स्क्वायर के साथ नंबर है उससे डिवाइड कर देते हैं, वो वन है तो डिवाइड करने की जरूरत नहीं है, तो इस इक्वेशन के दो रूट ये होंगे। ऐसे ही आप यहां से सोचोगे कि दो रूट ऐसे सोचने हैं जिनका सम तो हो माइनस ट्वेल्व, ठीक है, और दोनों की जो प्रोडक्ट हो वो थर्टी फाइव हो, है ना भाई। तो वो दो रूट क्या हो सकते हैं, तो वो दो रूट थर्टी फाइव को अगर आप ब्रेक करोगे तो फाइव और सेवन, तो माइनस का फाइव माइनस का सेवन, तो सम तो बन गया ये, और दोनों की प्रोडक्ट बन गई ये। तो जब रियल रूट लोगे तो दोनों का साइन चेंज हो जाएगा फाइव और सेवन, और साथ में वाई स्क्वायर के साथ जो नंबर उससे डिवाइड करेंगे वो यहाँ है नहीं, वन है तो वन से डिवाइड करने का कोई वो नहीं है। तो यानी आपको पता चल गया इस इक्वेशन के दो रूट ये होंगे, इस इक्वेशन के दो रूट ये होंगे। तो आप आराम से कंपेयर कर सकते हो कि जो x है वो तो लेस देन y है, है ना, आपका आंसर आ गया। अब क्या इतना करने की जरूरत थी? बहुत बार ऐसी इक्वेशन आएंगी जो बड़ी बड़ी होंगी जहां पे आप रूट आसानी से नहीं बता पाएंगे। तो मैं आपको ट्रिक बता रहा हूं, देखो जब भी आपको किसी इक्वेशन में ये b है ये c है, ठीक है, और ये रूट्स हैं, ठीक है, ये रूट्स हैं, अगर आपकी इक्वेशन में b और c दोनों पॉजिटिव है, जैसे आप यहां देखो ये भी पॉजिटिव है ये भी पॉजिटिव है, b भी पॉजिटिव और c भी पॉजिटिव है, तो उस इक्वेशन के दोनों रूट नेगेटिव होंगे। क्या होंगे उस इक्वेशन के दोनों रूट नेगेटिव।
और अगर b नेगेटिव है और c पॉजिटिव है तो उस इक्वेशन के दोनों रूट पॉजिटिव होंगे। तो सबसे पहले जब भी आप कोई क्वेश्चन सोल्व करो तो ये चीज लगा के देखा करो, ठीक है। अब आपके मन में आ रहा होगा सवाल, अगर ये पॉजिटिव ये नेगेटिव हो, तब मैंने बताया ही नहीं, ये ट्रिक उस पर लागू ही नहीं होगी। आपको सिर्फ इतना सा चेक करना है। अगर आपसे चार पांच क्वेश्चन एग्जाम में पूछ रहा है, मैं गारंटी दे रहा हूं एक क्वेश्चन इस पे पक्का होता है जिसको सोल्व करने में दो सेकंड लगेंगे। तो मुझे पता चल गया अगर ये प्लस प्लस है तो इसके रूट नेगेटिव होंगे इक्वेशन के, और ये माइनस और ये प्लस है तो इस इक्वेशन के रूट पॉजिटिव होंगे। तो मैं डायरेक्ट दो सेकंड में आंसर कर सकता हूं कि एक्स तो लेस देन वाई था, ठीक है। तो ये चीज आपको हमेशा ध्यान रखनी है। ये ट्रिक नंबर वन है कि अगर बी और सी पॉजिटिव हैं दोनों तो उस इक्वेशन के दोनों रूट नेगेटिव होंगे, और अगर बी नेगेटिव है सी पॉजिटिव है तो उस इक्वेशन के दोनों रूट पॉजिटिव होंगे, ठीक है। आप लगा के देख लो। अब जैसे ये इक्वेशन थी भाई, ठीक है। अब मैंने देखा कि यहाँ एक्स स्क्वायर प्लस प्लस, तो बी और अगर बी भी पॉजिटिव है और सी भी पॉजिटिव है तो इस इक्वेशन के दोनों रूट तो नेगेटिव होंगे, और अगर यहाँ पे देखूं बी नेगेटिव है और सी पॉजिटिव है तो इस इक्वेशन के दोनों रूट पॉजिटिव होंगे। तो मुझे तो सोल्व करने की जरूरत ही नहीं पड़ी क्वेश्चन, मैं तो सीधा बोल सकता हूं कि जो एक्स है वो तो डेफिनेटली लेस देन वाई है, तो जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर फोर होगा। यहाँ पे एक सेकंड में क्वेश्चन सोल्व हो गया, ठीक है। लेकिन कई बार अगर ऐसा नहीं होगा, जरूरी नहीं है हर बार ऐसा होगा, लेकिन हम ज्यादा से ज्यादा सीख के जाए ना एग्जाम में, तो अगर ऐसा नहीं होगा तो क्वेश्चन कैसे सोल्व होंगे। जैसे अब पहली इक्वेशन सोल्व करते हैं, x square plus seventeen x plus seventy two that is equal to zero. अब कई बार जब छोटी छोटी वैल्यू होती है तो सोचना आसान होता है, लेकिन जब बड़ी बड़ी वैल्यूज आ जाती है तो रूट सोचना भी मुश्किल होता है। पहले तो ये ट्रिक ध्यान में रखना है सबको, क्वेश्चन सोल्व हो गया, लेकिन अगर रूट निकाल के करते तो कैसा करते वो मैं बता रहा हूं। अब अगर यहाँ पे 17 है तो आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि अगर ये नंबर ओड है, ठीक है, ये नंबर क्या है, ओड है, ये 99% पे लगेगा, 1% पे नहीं भी लगेगा तो आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि रूट क्या होंगे। और ये वैल्यू एक बड़ी सी वैल्यू है, ठीक है, 100 के अराउंड है या 100 से मोर देन है, 200 से प्लस है, ऐसी कोई वैल्यू है। तो देखो यहाँ पे दो रूट अगर अगर x के इस इक्वेशन के अल्फा और बीटा है तो दोनों का सम 17 होना चाहिए और जो प्रोडक्ट है दोनों की वो 72 होनी चाहिए, ठीक है, यही होनी चाहिए। तो अगर आपको नहीं ध्यान में आ रहा तो कैसे बनेंगे रूट, तो आप क्या करो 72 को ऐसे ब्रेक कर लो, 2 से गया 36, 2 से गया 18, 2 से गया 9। तो जहां पे ओड नंबर आ जाए ना, जहां पे ओड नंबर आ जाए वहीं पे रुक जाओ। इवन इवन की प्रोडक्ट कर लो, 2 2 जा 4 2 जा 8, तो 8 और 9 इस इक्वेशन के दो रूट बन गए। देखो जिनका सम 17 है और प्रोडक्ट 72 है। लेकिन ध्यान रखना ये सिर्फ ओड होना चाहिए, अगर ये इवन होगा तब ये चीज नहीं लगेगी, ठीक है, क्योंकि ओड और इवन की प्रोडक्ट हमेशा इवन होगी, ठीक है, ई ओड होगा तभी लगेगी, अदरवाइज नहीं लगेगा। तो यहां से हमें x के दो रूट मिल गए सीधा सीधा कि दोनों का साइन चेंज होगा भाई, क्योंकि ये एक, ये साइन तो चेंज करना ही है आपको ना, ये तो ऐसे आया है ना x प्लस एट और x प्लस नाइन, यहाँ तक ये चीज मिली है हमें। तो जब आप इसको इक्वल टू जीरो पुट करोगे तो साइन तो चेंज होगा ही उधर जा करके, तो x की दो दो रूट होंगे वो माइनस एट और माइनस नाइन होंगे। अब एक्स स्क्वायर के साथ यहाँ जो नंबर है उससे डिवाइड कर लो, वन है तो वन से डिवाइड नहीं करना आपको, ठीक है। अब जब आप दूसरी इक्वेशन देखोगे, सेकंड इक्वेशन है six y square minus fifty three y plus sixty is equal to zero. अब इस इक्वेशन के रूट निकालना इतना आसान नहीं होगा हमारे लिए, जब आप फॉर्मूले में भी पुट करोगे तो बहुत सारी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं इस इक्वेशन के दो रूट ऐसे सोचने हैं जिनका सम हो माइनस फिफ्टी थ्री और जो प्रोडक्ट है वो सिक्स इंटू सिक्सटी होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? सिक्स इंटू सिक्सटी, यानी कि alpha beta that is equal to six into sixty यानी थ्री सिक्सटी होना चाहिए। तो दो रूट सोचो। अब सोचना बहुत मुश्किल है यार, ऐसे कहाँ से सोचेंगे हम इतनी चीजें, लेकिन मैंने आपको एक चीज बताई है, अगर ये कभी भी क्या हो, ओड नंबर हो, तो आप इसको ब्रेक कर लो। जब आप 360 को ब्रेक करोगे, 2 से गया 180, फिर ये 2 से गया 90, फिर ये 2 से गया 45, रुकना कहाँ है? जहां एक ओड नंबर आ जाए। मैं ये नहीं कह रहा कि यहीं पे रुकना है, हो सकता है कई बार ना सेटिस्फाई करे यहां तक, तो एक स्टेप और आगे बढ़ जाओ। जैसे अगर यहां से चेक कर लो, 2 into two into two eight, तो माइनस एट और माइनस फोर्टी फाइव, ये दो रूट हो गए कि नहीं हो गए। अगर कई बार नहीं भी हो रहा तो थोड़ा और आगे बढ़ जाओ, एक स्टेप, 3 से चला जाएगा 15 पे, जरूरी नहीं है, लेकिन मोस्ट ऑफ द केसेस में ऐसा हो जाएगा। तो जब आप इस इक्वेशन के रियल रूट लोगे तो वो साइन चेंज होगा, तो 8 और 45 होंगे, और वाई स्क्वायर के साथ यहाँ 6 है तो 6 से डिवाइड करना है आपको, तो ये रियल रूट आएंगे इस इक्वेशन के, यानी 2 से हो गया फोर बाई थ्री और ये 3 से जाएगा तो फिफ्टीन बाई टू, तो ये इस इक्वेशन के रूट है। क्लियर है? तो x के तो दोनों रूट नेगेटिव है, y के दोनों रूट पॉजिटिव है, तो क्या बनेगा relation, x is less than y। तो उम्मीद करूंगा कि मैं आपको ये आपको जो रूट बनाने हैं, सोचने हैं, वो भी आसान हो गए हैं आपके लिए, और आपको ट्रिक भी ध्यान में हो गई है, तो आप इन क्वेश्चंस को बहुत आराम से सोल्व कर पाएंगे। ठीक है, तो और क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है, देखते हैं। अब देखो यहाँ पे मैंने वही चीज आपको बताई है कि ये मैं एग्जाम्पल ले रहा था कि कैसे आपको सोचना है। जैसे इस इक्वेशन के रूट निकालने हैं आपको, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, एक ओड नंबर है और ये एक बड़ा सा नंबर है, ठीक है। तो आप 336 के रूट बना लो, तो 2 से गया कितना भाई 168, फिर 2 से जाएगा 74, फिर 2 से गया 37। देखो 2 2 जा, 2 से गया 16 8, 2 से गया ये 1 सेकेंड प्लीज, 2 से जाएगा सबसे पहले 168, फिर 2 से गया 84, ठीक है, फिर 2 से गया 42, और फिर टू से जाएगा ट्वेंटी वन, यहाँ आके रुक जाओ, ठीक है। तो टू टू जा फोर, टू जा एट, टू जा सिक्सटीन, तो सोलह और इक्कीस, ठीक है, इन दोनों की प्रोडक्ट तो ये हो जाएगी, लेकिन इस इक्वेशन के रूट का जो सम है वो माइनस फाइव है और जो प्रोडक्ट है वो माइनस थ्री थ्री सिक्स है। अगर कभी भी प्रोडक्ट नेगेटिव है ना बच्चे, तो आपका एक रूट पॉजिटिव होगा और एक रूट नेगेटिव होगा, तो इनमें से एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है, लेकिन कौन नेगेटिव कौन पॉजिटिव होगा? तो अगर यहाँ पे सम नेगेटिव है तो that means बड़े वाली वैल्यू नेगेटिव होगी, तो यहाँ पे ये नेगेटिव होगा और ये पॉजिटिव होगा, तो दो रूट इस इक्वेशन के ये बनेंगे। लेकिन जब आप रियल रूट लोगे तो तब इनका साइन चेंज हो जाएगा, तो ये माइनस का सिक्सटीन और प्लस का ट्वेंटी वन। क्लियर है? तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, यही चीज आपको यहां से सोचनी थी। अब 592 है, जब आप 592 को 2 से डिवाइड करोगे तो 2 9 और ये 6, फिर 2 से जाएगा 1 4 8, फिर 2 से जाएगा 74, फिर 2 से गया 37, तो 2 2 जा 4, 2 जा 8, 2 जा 16, तो 16 और 37 ये दो रूट होंगे, ठीक है। इन दोनों का सम देख लो, यही बन रहा है, प्रोडक्ट ये बन रही है। लेकिन जब रियल रूट लोगे तो माइनस का 16 और माइनस का 37 हो जाएगा। क्लियर है? तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। ये हमने ऐसा क्यों किया, कहाँ लागू होता है, क्योंकि दो इवन नंबर का सम इवन होता है, दो इवन नंबर का डिफरेंस भी इवन होता है। एक इवन में एक ओड ऐड करोगे तो ओड बनेगा, इवन में से ओड माइनस करोगे ओड बनेगा, ओड और ओड का सम इवन बनेगा, ओड और ओड का डिफरेंस भी इवन बनेगा, ठीक है। ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है। तो यहां तक आपको ये पता चल गया होगा कि किस तरीके से चीजों को लेना है, कि बी और सी पॉजिटिव है, पहली तो यही चीज ध्यान रखनी है। अगर ये दोनों पॉजिटिव हैं तो इक्वेशन के दोनों रूट नेगेटिव बनेंगे, ये नेगेटिव है ये पॉजिटिव है तो दोनों पॉजिटिव बनेंगे, ये बहुत काम आएगा। और दूसरा, अगर आप बड़े बड़ी वैल्यूज के रूट नहीं सोच सकते तो इस तरीके से आपको सोचना है, जो तरीका मैंने आपको बताया, ठीक है। रूट वाली इक्वेशन भी लूंगा, न्यू पैटर्न क्वेश्चन भी लेंगे, सब कुछ लेंगे। वीडियो को एंड तक तो देखो, गारंटी कह रहा हूं आज के बाद 2 से 3 क्वेश्चन आपके पक्का सोल्व होंगे एग्जाम में, अगर आपने ये पूरा लेक्चर देख लिया तो, ठीक है। चलो अब क्या ऐसे क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में? ये RBI Grade B 2022 का क्वेश्चन है, आते हैं, सीधे भी आते हैं, थोड़ा घुमा के भी आते हैं, तो घुमाने वाले भी लेंगे, सीधे भी लेंगे। जैसे ये इक्वेशन RBI Grade B 2022 का क्वेश्चन है ये। In the following question two equations are given in variable x and y, you have to solve this equation and determine the relation between x and y. अब देखो एक इक्वेशन है x square plus seven x plus twelve is equal to zero, second equation है y square plus eight y plus fifteen is equal to zero. क्या हमारा बीसी वाला कंसेप्ट लग रहा है? नहीं लग रहा, क्योंकि ये भी पॉजिटिव, ये भी, इसके भी नेगेटिव होंगे, इसके भी नेगेटिव होंगे, तो ऐसे डायरेक्ट तो नहीं बता सकते, तो फिर सोल्व करो। अब दो रूट ऐसे जिनका सम होगा सेवन, जिनकी प्रोडक्ट होगी ट्वेल्व, वो सोचने हैं आपको, तो वो नंबर होंगे थ्री और फोर। इतनी छोटी वैल्यू तो आराम से सोच सकते हो, लेकिन जब रियल रूट लोगे, रियल रूट लोगे इनके, तो दोनों का साइन चेंज हो जाएगा। तो इसके रूट बने माइनस थ्री और माइनस फोर। एक्स स्क्वायर के साथ वन है तो डिवाइड करने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पे सोचो दो रूट ऐसे जिनका सम होगा एट और जो प्रोडक्ट होगी वो फिफ्टीन होगी, ये भी आराम से सोच सकते हैं कि थ्री और फाइव है, तो इसके जो रियल रूट होंगे वो क्या होंगे, माइनस थ्री और माइनस फाइव होंगे। ठीक है, अब इन दोनों को कंपेयर करना है, रिजल्ट कैसे बनेगा, तो आप क्या करो, ऐसे लिख लो एक्स और वाई। आपने एक्स लिखा और एक्स के दोनों रूट लिख लिए, दोनों रूट लिखे और वाई का एक रूट ले लो, माइनस थ्री और माइनस थ्री। फिर एक्स के दोनों रूट दोबारा फिर से लिखो और वाई का दूसरा रूट देख लो, ये तो ऐसे कंपेयर करो आप। अब देखो माइनस थ्री माइनस थ्री तो इक्वल होता है, माइनस फोर माइनस थ्री में कौन ग्रेटर होगा भाई, माइनस थ्री, क्योंकि नेगेटिव में जो वैल्यू छोटी होती है वो बड़ी होती है। अब यहां पे अगर मैं देखूं तो यहां पे माइनस थ्री बड़ा है, तो जब भी अपोजिट साइन आ जाए इस तरीके से, ठीक है, तो that means क्या है कि वहां पे कोई भी रिलेशन नहीं बनेगा, नो रिलेशन। तो that is why the answer for this question is option number E. Clear है? तो इस तरीके से कंपेयर करना आपको। यहां फिर से देखोगे ये ग्रेटर है, ठीक है, तो ऐसे रिलेशन बनाना है। तो मैंने एंड टू एंड हर, हर क्वेश्चन में इस टाइप का जो क्वेश्चन होगा उनको कैसे सोल्व करना है वो मैंने आपको बता दिया। ठीक है, अब मैंने आपको कंसेप्ट बता दिया है, आपको क्या करना है, अगले चार पांच क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करने हैं इसी से। ठीक है, तो आपको क्या करना है, जैसे ही अगला क्वेश्चन आएगा आपको वीडियो को पॉज करना है, ठीक है, और आपको पहले वो क्वेश्चन खुद से सोल्व करना है और फिर मेरे सॉल्यूशन के साथ उसको मैच करना है। तो आपका प्रैक्टिस भी हो जा रहा है इससे। मैं ये कह रहा हूं कि ये एक से डेढ़ घंटा जो सुबह सुबह आप मेरे साथ लगाओगे ये डेफिनेटली आउटपुट देगा यार, वादा है मेरा आपसे, नहीं रुकोगे। आपको ये कंप्लीट सीरीज देखनी है जिस दिन भी लेक्चर आएगा। ठीक है, चलो अब इसके अलावा छोटी मोटी और भी बातें होती हैं इसके अंदर, वो भी मैं आपको बता देता हूं, फिर हम बहुत सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है, जो चीजें आपको ध्यान में रखनी है। ठीक है, अब मैंने आपको बताया कि कोई भी इक्वेशन होती है ना, उसके रूट्स निकालने का एक फॉर्मूला होता है। ठीक है, कई बार ना एग्जाम में घुमा फिरा के क्वेश्चन दे देता है भाई, तो आपको बेसिक बातें पता होनी चाहिए कि रूट निकालने का एक बेसिक फॉर्मूला होता है minus of b root over b square minus four a c divide by two. ठीक है, ये होता है रूट निकालने का फॉर्मूला। अब यहां पे जो b square minus four a c होता है ना, ये डी होता है। ठीक है, डी का मतलब है डिस्क्रिमिनेंट। ठीक है, क्या है, डिस्क्रिमिनेंट। अब आप बोलोगे सर ये डिस्क्रिमिनेंट क्या होता है? डिस्क्रिमिनेंट का मतलब होता है नेचर ऑफ रूट्स। क्या होता है? नेचर ऑफ रूट्स, कि कोई भी अगर इक्वेशन है तो उसके रूट्स का नेचर क्या होगा। अगर इस डी की वैल्यू कभी भी ग्रेटर देन जीरो आई तो उस इक्वेशन के जो रूट होंगे वो क्या होंगे, वो रियल होंगे और अनइक्वल होंगे, रियल एंड अनइक्वल होंगे।
ठीक है, क्या होंगे? रियल और अनइक्वल। अगर ये d की value is equal to zero आ जाती है तो वो रियल और इक्वल होंगे, रियल एंड इक्वल होंगे रूट। ठीक है भाई। और अगर d लेस देन जीरो आ जाता है तो वो रूट इमेजिनरी होंगे। क्या होंगे? इमेजिनरी। जैसे आपसे कैसा क्वेश्चन पूछ लिया, जैसे सपोज मैं बोलूं कि x square minus five x plus six is equal to zero, ठीक है, ये एक इक्वेशन है। इस इक्वेशन के रूट्स का नेचर बताओ कि इस इक्वेशन के जो दोनों रूट होंगे वो रियल एंड अनइक्वल होंगे। ठीक है, सेकंड ऑप्शन आपको दिया है कि रियल एंड इक्वल होंगे, रियल एंड इक्वल होंगे, जो रूट है वो इमेजिनरी होंगे, इमेजिनरी होंगे, या इनमें से कोई भी नहीं होगा। कुछ इस टाइप से आपको ऑप्शन बना के दे देगा। तो आपको क्या चेक करना है? डी चेक करना है। डी क्या होता है बच्चे? डी होता है b square minus four a c. तो यहां पे ए की वैल्यू क्या होगी? ए की वैल्यू वन होगी, बी की वैल्यू क्या होगी? माइनस फाइव होगी, सी की वैल्यू सिक्स होगी। यहां पुट करो तो d is equal to b क्या होगा? माइनस फाइव का स्क्वायर, माइनस फोर ए वन होगा, सी सिक्स होगा। तो ये आ गया ट्वेंटी फाइव माइनस ट्वेंटी फोर क्या हो गया? वन। तो जो d है वो ग्रेटर देन जीरो है, और जब g greater than d, d greater than zero हो तो रूट रियल और अनइक्वल होते हैं, तो जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर वन होगा। ठीक है, मैंने कहा था कि मैं पूरा बेसिक पार्ट भी क्लियर करूंगा बहुत अच्छे से, tips tricks basic exam level की चीजें सब कुछ रहेगा। ठीक है, तो जो राइट आंसर है वहां पे, यहाँ पे क्या है वो ऑप्शन नंबर वन है। क्लियर है भाई, बात समझ में आई सबको? चलो दूसरा क्या ध्यान रखना है आपको बेसिक से, मैंने कहा कि ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है हमारी a x square plus b x plus c. ठीक है, तो अगर मैं कहूं कि इस इक्वेशन के जो दो रूट हैं वो अल्फा और बीटा हैं। ठीक है, क्या है दो रूट? अल्फा और बीटा। तो मैं ऐसे लिख सकता हूं x minus alpha x minus beta is equal to zero, यही तो होगा भाई, है ना। तो अगर हम इसको ऐसे लिखें और मैं इसको ओपन करूं, x के x के साथ मल्टीप्लाई कर दूं तो एक्स स्क्वायर, x के अल्फा के साथ करूं तो अल्फा x, माइनस का बीटा x और प्लस के alpha beta that is equal to zero. ठीक है, तो ये हो गया एक्स स्क्वायर। अगर यहां से माइनस कॉमन ले लें तो minus alpha plus beta x plus alpha beta that is equal to zero. ठीक है, ये हो गया, ये यहाँ पे b है और ये यहाँ पे c है। अब अगर मैं क्या करूं, सिंपली इसी इक्वेशन को a x square plus b x plus c is equal to zero dividing both side by a, a से डिवाइड कर दूं तो ये क्या बचेगा? एक्स स्क्वायर, ये बचेगा b बाई ए एक्स और यहां बचेगा c by a is equal to zero. Suppose ये मेरी इक्वेशन वन है, ये इक्वेशन टू है, इन दोनों को कंपेयर करूं तो एक्स स्क्वायर की जगह एक्स स्क्वायर है और ये क्या है, ये दोनों रूट का सम है, तो माइनस ऑफ दोनों रूट्स का sum that is equal to b by a, यही होगा। तो alpha plus beta that is equal to minus b by a. तो ये किसी भी इक्वेशन का क्या होता है, सम ऑफ रूट्स होता है।
सम ऑफ रूट्स हमेशा क्या होगा, माइनस बी बाई ए। अब आप मुझे कहते हो ना कि सर आप जैसे हम कोई इक्वेशन सोल्व करते हैं, ठीक है, ये एक इक्वेशन है जिसको हम सोल्व करते हैं, तो मैं आपको कहता हूं कि सम ये होना चाहिए, प्रोडक्ट ये होनी चाहिए, तो वो हो गया माइनस थ्री माइनस फोर। फिर हम क्या करते हैं लास्ट में, जब रियल रूट बनाते हैं तो दोनों का साइन चेंज करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव होता है, इसलिए चेंज करते हैं। फिर मैं आपको कहता हूं कि इस नंबर से डिवाइड करना है, इसलिए करते हैं क्योंकि ये ए है, यहाँ पे डिवाइड में ए है। तो आपको पता चल गया ना कि मैं क्यों रूट इक्वेशन के साइन चेंज करता हूं और क्यों डिवाइड करता हूं, तो वो इसीलिए होता है। तो सम ऑफ रूट हमेशा क्या होता है, minus of b by a. और ये क्या है, प्रोडक्ट ऑफ रूट, और ये क्या है, सी बाई ए। तो जो प्रोडक्ट ऑफ रूट है हमेशा that is c by a, product of roots, ठीक है, that is c by a. तो आपका, आपको ये दोनों चीजें ध्यान रखनी है हमेशा। अभी मैंने आपको बताया क्या नेचर ऑफ रूट ध्यान रखो, और एक ये चीज ध्यान रखो कि सम ऑफ रूट होता है minus of b by a और प्रोडक्ट ऑफ रूट होती है सी बाई ए। ये बहुत अच्छे क्वेश्चन में काम आएंगी। आप कहते हो ना सर एग्जाम में घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछ लेता है, तो भाई अगर आपको ये चीजें पता होंगी ना तो आप घुमा फिराने वाले क्वेश्चन भी सोल्व कर लोगे, और मैं आपको करवाऊंगा वो क्वेश्चन इसी वीडियो में, एंड तक आप देखते रहना, ठीक है। चलो, तो ये चीजें आपने नोट कर ली हैं, आपको ट्रिक पता चल गई, ठीक है, बी और सी वाली, ठीक है, कि अगर ये पॉजिटिव पॉजिटिव है तो नेगेटिव होंगे दोनों रूट, ये नेगेटिव पॉजिटिव है तो पॉजिटिव होंगे। फिर आपको मैंने बताया कि ओड हो, सम क्या हो, ओड हो, और प्रोडक्ट बड़ा सा नंबर हो तो रूट कैसे लेते हैं, ये मैंने बताया। फिर मैंने आपको नेचर ऑफ रूट बताया, और फिर मैंने आपको बताया कि सम ऑफ रूट और प्रोडक्ट ऑफ रूट क्या होते हैं। अब हमारा पूरा बेसिक पार्ट क्लियर हो गया। अब क्वाड्रेटिक इक्वेशन का कोई भी क्वेश्चन किसी भी टाइप से हमें देगा तो बहुत आराम से हम सोल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलो अब कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं। अगर इतनी बात आपको समझ में आ गई है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अब आपको क्या करना है, हर क्वेश्चन जो भी आपकी स्क्रीन पे आए वहां वीडियो पॉज करो और आप उस क्वेश्चन को पहले खुद सोल्व करो, और अगर कहीं गड़बड़ होती है तो मेरे सॉल्यूशन के साथ मैच करो तो आपको पता चल जाएगा कि आप कहाँ गड़बड़ कर रहे हो, आपकी प्रैक्टिस भी यहीं खत्म होगी। तो ये आपका डेढ़ घंटा बहुत बड़ी आउटपुट आपके लिए लेके आने वाला है, और ये गारंटी है एग्जाम में क्वेश्चन गलत नहीं होगा RBI Grade B में कभी भी, या दूसरे एग्जाम्स में भी नहीं होगा, वो तो छोड़ो, मैंने आपको पूरी क्वाड्रेटिक इक्वेशन अच्छे से पढ़ा रहा हूं, ठीक है। चलो अलग अलग टाइप के बहुत क्वेश्चन लेंगे, पहले सिंपल रूट पे, फिर रूट वाली इक्वेशन लेंगे, फिर न्यू पैटर्न क्वेश्चन लेंगे, पीवाईक्यू लेंगे, सब कुछ चलेगा, ठीक है। चलो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारे पास इक्वेशन है three x square plus twenty nine x plus fifty six is equal to zero. Video pause करके सोल्व करो भाई फटाफट। Three x square plus twenty nine x plus fifty six is equal to zero, इस इक्वेशन को सोल्व करना है। फिर है दूसरी equation two y square plus fifteen y plus twenty five is equal to zero, इसको सोल्व करना है, है ना। तो बनाते हैं धीरे धीरे। देखो यहाँ पे दो रूट ऐसे सोच रहे जिनका सम हो ट्वेंटी नाइन और प्रोडक्ट ऑफ fifty six into three.
ठीक है, 56 इंटू थ्री यानी तीन से अठारह, वन सिक्सटी एट। तो अब सोचना बहुत मुश्किल हो रहा है, लेकिन आप वही एक बार फॉर्मेट लगा के तो देखो, टू से गया 84, टू से गया 42 और टू से गया 21, यहीं पे रुक जाते हैं। Two into two into two, eight into twenty one, तो प्रोडक्ट भी यही बन रही है और सम भी यही बन रहा है, तो वो दो रूट होंगे एट और 21। जब आप इसके रियल रूट लोगे तो x की क्या वैल्यू आएगी, माइनस का एट और माइनस का 21, बट एक्स स्क्वायर के साथ थ्री है तो थ्री से डिवाइड जरूर करें। तो इसको डिवाइड करोगे माइनस का 2.66 बनेगा, इसको डिवाइड करोगे माइनस का सेवन। अब यहाँ पे देखो सम होना चाहिए 15, प्रोडक्ट होनी चाहिए 25 इंटू टू फिफ्टी, ये तो सीधा सा ही है भाई, पांच और दस आप आराम से कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। तो जब आप इसके रियल रूट लोगे तो दोनों का साइन चेंज हो गया, फिर वाई स्क्वायर के साथ टू है तो उससे डिवाइड करो, तो ये हो गया माइनस का 2.5 और माइनस का 5, ठीक है। अब आपको रूट्स को कंपेयर करना है। कंपेयर करने का तरीका मैंने आपको बताया एक्स और वाई कि ये माइनस का 2.66 है, माइनस का 2.66 है, ठीक है, और इसके दोनों रूट ले लो, माइनस का 2.5 माइनस का 0.5, माइनस का 5, ठीक है। अगर आप यहीं पे देखो ना, आपको आगे बढ़ने की जरूरत ही नहीं है। यहां पे आप देखोगे तो ये बड़ा है इससे, और यहां पे आप देखोगे ये बड़ा है इससे, ठीक है। तो एक बार एक रूट से तो छोटा है एक्स वाई के और एक रूट से बड़ा है, तो that means कोई भी रिलेशन बनेगा ही नहीं, तो सेकंड रूट से भी कंपेयर करने की जरूरत नहीं है आपको, समझ रहे हैं। तो जो राइट आंसर होगा वो होगा relationship between x and y can't be established, ठीक है। समझ में आई भाई? प्रैक्टिस जरूरी है और प्रैक्टिस करो भाई, हर क्वेश्चन साथ के साथ मेरे सोल्व करो, कॉपी पेन लेके बैठो, देखने से कुछ नहीं होगा, ठीक है। अगर आपको कुछ करना है तो आपको एफर्ट लगाना पड़ेगा, और अभी आपके एग्जाम में दो महीने हैं, तो मैं आपको बता रहा हूं कि अगर आपने ये हमारी वीडियोस देख ली तो इन्हीं से आपका बेड़ा पार है, ठीक है। चलो करो next question. Twenty x square minus nine x plus one is equal to zero, ठीक है। ट्वेंटी है x square minus nine x है plus one is equal to zero. मैं कोई सीधे ट्रिक वाले क्वेश्चन नहीं ले रहा हूं, बहुत आसान, ठीक है, कि सर आपने तो दो चीजें तो बता दी लेकिन दो चीजें छोड़ दी एग्जाम के लिए। नहीं, ऐसा नहीं होगा भाई। मैं अगर पढ़ाऊंगा कोई टॉपिक तो फिर आपके आप पूरा लेक्चर देखना, और अगर आपका एक सिंगल डाउट भी बच जाए तो आप मुझे कमेंट में बताना कि सर आपने ये चीज मिस कर दी। एक सिंगल डाउट भी नहीं बचने दूंगा, जो पढ़ाऊंगा कंप्लीट पढ़ाऊंगा, है ना। नेक्स्ट देखो, twelve y square minus seven y plus one is equal to zero, ठीक है। अब दो रूट ऐसे सोचो जिसका सम माइनस नाइन हो और जो प्रोडक्ट हो वन इंटू ट्वेंटी यानी कि ट्वेंटी हो, तो आपको सीधा सा पता है कि माइनस फोर और माइनस फाइव होंगे भाई। इतनी छोटी वैल्यू तो यार बहुत आराम से सोच सकते हैं हम, अगर इतना भी नहीं सोच पाएंगे तो फिर ग्रेड बी मैनेजर बनने का सपना कैसे देख लिया हमने, वो तो बहुत बड़ा है।
लेकिन उसे पूरा करना है, छोटी छोटी अचीवमेंट से पूरा होगा वो, ठीक है। चलो तो अब x के रियल रूट लोगे तो दोनों का साइन चेंज होगा भाई, और डिवाइड बाय ट्वेंटी करेंगे, है ना। तो ये बन गया वन बाय फाइव और ये बन गया one by four. One by five का मतलब होता है point two, one by four five का मतलब होता है पॉइंट टू फाइव, ठीक है। अब यहाँ पे सोचो, दो रूट ऐसे सोचने जिसका सम ये हो और प्रोडक्ट वन इंटू ट्वेल्व हो, यानी कि ट्वेल्व, तो वो दो रूट होंगे माइनस थ्री और माइनस का फोर। तो जब y के रूट लोगे रियल रूट तो दोनों का साइन चेंज होगा और साथ में ट्वेल्व से डिवाइड होगा, ठीक है। तो ये बन गया वन बाई फोर और ये बन गया वन बाई थ्री। तो वन बाई फोर का मतलब है पॉइंट टू फाइव और वन बाई थ्री का मतलब है पॉइंट थ्री थ्री। अब इनको कंपेयर करना है, मैं तो लिख के कंपेयर कर रहा हूं, ठीक है, लेकिन आप डायरेक्टली भी कंपेयर कर सकते हो, इतना कोई बड़ा खेल नहीं है। पॉइंट टू, पॉइंट टू फाइव और पॉइंट थ्री थ्री के साथ कंपेयर करोगे। अब आप देखो पॉइंट टू फाइव पॉइंट टू से बड़ा है, पॉइंट टू फाइव और पॉइंट टू फाइव इक्वल है, पॉइंट टू फाइव छोटा है पॉइंट थ्री थ्री से और ये पॉइंट टू फाइव पॉइंट थ्री से छोटा है, तो x जो है वो लेस भी है और इक्वल भी है y से, तो यानी कि जो आंसर बनेगा वो ऑप्शन नंबर टू बनेगा कि x is less than equal to y। Clear है? चलिए next question, find the value of x and y and answer accordingly. आपको y के, x और y के यहाँ पे रूट निकालने हैं, ठीक है, फिर आंसर करना है। देखो क्या क्या बन सकते हैं। तो पहली इक्वेशन है हमारे पास five x square plus forty four x plus thirty two that is equal to zero, ठीक है। तो अगर फाइव एक्स स्क्वायर फोर्टी फोर तो सम क्या होना चाहिए फोर्टी फोर और प्रोडक्ट होनी चाहिए thirty two into five one sixty. ये तो सीधा सा नजर आ रहा है कि फोर्टी और फोर ही होंगे, ठीक है। बहुत सारी चीजें थोड़ी सी प्रैक्टिस करोगे आराम से नजर आ जाती हैं। तो x के रूट क्या होंगे, माइनस फोर्टी माइनस फोर और डिवाइड बाय फाइव कर लो, डिवाइड बाय फाइव, तो ये माइनस का एट और ये माइनस का पॉइंट एट, ठीक है, दो रूट आगे। अब दूसरी इक्वेशन उठाओ, nine y square plus seventy four y plus seventy seven is equal to zero, ठीक है। तो सम क्या होगा रूट्स का सेवेंटी फोर, प्रोडक्ट क्या होगी सेवेंटी सेवन इंटू नाइन, ठीक है। थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा है और ये वैल्यू ओड भी नहीं है भाई, लेकिन बनाना तो पड़ेगा ही। तो इसको ब्रेक कर लो, ठीक है। अगर आप इसको ब्रेक करोगे तो ये सेवन इंटू इलेवन और ये नाइन को ब्रेक करोगे तो थ्री इंटू थ्री, और कहीं ब्रेक ही नहीं हो रहा ना, तो जो रूट निकलेंगे वो यहीं से निकलेंगे किसी ना किसी तरीके से। तो वो कैसे निकलेंगे देखो, seven into three into three कितना हो गया सिक्सटी थ्री और ये इलेवन, तो बन गया सम सेवेंटी फोर और ये रूट बन गए इतने। तो अगर मुश्किल क्वेश्चन भी आ रहा है तो उस पर भी एफर्ट लगाना सीखो ना। ऐसा नहीं है कि सीधा ही यार, ऐसा नहीं है कि बहुत छोटी छोटी इक्वेशन बहुत आसा, आसान क्वेश्चन आपको दे देगा, फिर तो हर कोई ले ले। क्या चार पॉइंट पांच मार्क्स नहीं आ रहे?
थर्टी में से यार इतना मुश्किल है तो पेपर मुश्किल आ रहा होगा तभी तो मुश्किल है ना। लेकिन पढ़ो पढ़ो, मेहनत करो तभी तो होगा, अदरवाइज कट ऑफ भी क्लियर नहीं होगी आपकी अगर आप एफर्ट नहीं लगाओगे, ठीक है। तो एग्जाम लेवल के एफर्ट लगाओ, ऐसी ट्रिक मत सीखो कि अभी तो टाइम पास हो गया है लेकिन एग्जाम में जाके आपको उसका कोई बेनिफिट ना हो, उन ट्रिक्स का कोई बेनिफिट नहीं है। अब मैं भी थंबनेल बना दूंगा tips and tricks for this, लेकिन कोई फायदा नहीं है ना बच्चे। एग्जाम लेवल की बातें डिस्कस नहीं होंगी तो उसका क्या फायदा है, वो क्वेश्चन ही प्रैक्टिस नहीं होंगे। मैंने आपको बोला तो आप पूरा लेक्चर देखना और फिर मुझे बताना कि क्या सही में हमने एग्जाम लेवल की चीजें डिस्कस की है, और अगर नहीं की तो आप मुझे चैट विंडो में क्रिटिसाइज कर सकते हो, मैं आपसे ओपनली वादा कर रहा हूँ, ठीक है। तो लेकिन मिलेगा, पूरी वीडियो देखो और अच्छे से देखो, ठीक है। अब देखो यहाँ पे तो 63 और 11 दो रूट बन गए भाई, तो जब y के रियल रूट लोगे तो माइनस सिक्सटी थ्री और माइनस का 11 और divide by nine, divide by nine, तो ये माइनस का 7 हो गया और ये माइनस का हो गया 1 पॉइंट समथिंग होगा, 2 समथिंग। अब कौन सी वैल्यू बड़ी है आप यहीं से कंपेयर कर लो ना। सिर्फ अगर x और y में इस तरीके से लूं कि ये माइनस एट है और ये माइनस पॉइंट एट है, और y का एक रूट देखोगे ये माइनस सेवन है, ये माइनस सेवन है। अब ये माइनस सेवन इससे ग्रेटर है लेकिन इससे छोटा है, समझ रहे हो ना। माइनस पॉइंट एट जो है वो माइनस सेवन से बड़ा है, तो यहीं पे कोई भी रिलेशन नहीं बना, तो दूसरा रूट कंपेयर करने की जरूरत ही नहीं है आपको। तो जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ई होगा आपका। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट देखो question number six, eight x square plus fifty eight x plus thirty nine is equal to zero, और सेकंड इक्वेशन है eight y square minus fourteen y minus fifteen is equal to zero. अब देखो आपको दो रूट ऐसे सोचने जिनका सम हो fifty nine, fifty eight sorry, और एट इंटू थर्टी नाइन प्रोडक्ट हो, ठीक है। अब मैं इसको, अगर ये ओड होता फिर तो उस तरीके से चला जाता, लेकिन इसको भी ब्रेक कर लो ना। एट को आप ऐसे लिख सकते हो और थर्टी नाइन को आप ऐसे लिख सकते हो, तो जो रूट बनेंगे इक्वेशन के वो इन्हीं वैल्यूज से तो बनेंगे, तो थोड़ी सी तिकड़मबाजी तो आपको लगानी पड़ेगी ना। तो अगर मैं यहां से देखूं कि टू टू जा, क्योंकि सम फिफ्टी एट बनना चाहिए, ठीक है, तो दो दूनी चार दूनी आठ और ये तेरह तीय उनतालीस, ठीक है। तो क्या समझ में आ रहा है यहाँ पे? नहीं। तो फिर कैसे समझ में आ रहा है? अगर मैं टू टू जा फोर और इंटू थर्टीन करूं तो फिफ्टी टू और थ्री टू जा सिक्स, तो देखो ये दो रूट बन गए जिनका सम इतना बन रहा है, प्रोडक्ट इतनी बन रही है। थोड़ा एफर्ट लगाना पड़ेगा, थोड़ा तो सोचना पड़ेगा। तो x के जो रियल रूट आएंगे वो माइनस का फिफ्टी टू और माइनस का सिक्स और डिवाइड बाय एट ऐसे आएंगे। तो ये फोर से गया थर्टीन और ये टू, तो ये आ गया माइनस का सिक्स पॉइंट फाइव, ये टू से गया थ्री और ये फोर, ये माइनस का पॉइंट सेवन फाइव, दो रूट आ गए। इस इक्वेशन में सोचो सम माइनस फोर्टीन और जो प्रोडक्ट होगी वो माइनस फिफ्टीन इंटू एट होगी, यानी का माइनस का वन ट्वेंटी।
अब मुझे थोड़ी मेरी कैलकुलेशन ठीक ठाक है, मैंने एफर्ट लगाए हैं काफी, तो मुझे तो पता चल रहा है कि 20 और 6 दोनों का डिफरेंस 14 और प्रोडक्ट ये, लेकिन ये नेगेटिव है ना, तो एक रूट पॉजिटिव होगा एक नेगेटिव होगा। कौन सा पॉजिटिव कौन सा नेगेटिव होगा, क्योंकि सम नेगेटिव है तो बड़े वाला नेगेटिव होगा, ये पॉजिटिव होगा, दो रूट ये बन गए। लेकिन जब रियल रूट लोगे तो ये प्लस का 20 और ये माइनस का 6, ठीक है, और divide by eight, divide by eight. तो देखो ये रूट तो इन दोनों से बड़ा है, तो एक बार तो x लेस देन y हो गया, सिर्फ इसको कंपेयर करो इनके साथ, तो माइनस सिक्स बाई एट का मतलब हो गया माइनस थ्री बाई फोर, यानी माइनस का पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है। अब ये माइनस सेवन पॉइंट फाइव इसके इक्वल है, तो x is equal to y भी हो गया, और ये इससे ग्रेटर है क्योंकि नेगेटिव में जो वैल्यू छोटी होती है, तो that means यही बनेगा कि x is less than equal to y, ठीक है। तो जो ऑप्शन नंबर डी है वो आपके क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्लियर है, बात समझ में आई सबको? तो इन चीजों को बनाना आसान है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब कुछ रूट वाले इक्वेशन, कुछ रूट वाले क्वेश्चंस, ठीक है। अगर मैंने बोला है कि कंप्लीट पढ़ाऊंगा मतलब हर चीज बताऊंगा यार, है ना, इतना तो भरोसा करना पड़ेगा। अगर आपको मुझ पर भरोसा नहीं है ना, फिर छोड़ दो, फिर मत पढ़ो, फिर कोई फायदा नहीं है, बंद करो वीडियो और अपना काम करो। लेकिन अगर भरोसा है फिर एंड तक जाना और मैं अपने वादे को पूरा करूंगा, है ना। देखो x is equal to this और y square is equal to this. पहले तो ये देखो कि अगर x is equal to root already given है तो वो हमेशा सिर्फ पॉजिटिव वैल्यू देगा। ऑलरेडी रूट गिवन है, लेकिन ये किसका स्क्वायर है, ये 54 का स्क्वायर है। अब ये स्क्वायर वगैरह तो आपको निकालने आने चाहिए, या तो बचपन वाले मेथड से निकाल लो ऐसे, या बहुत सारी ट्रिक होती हैं। जैसे ये लास्ट नंबर 6 है तो 6 4 के स्क्वायर के पीछे भी आता है और 6 के स्क्वायर के पीछे भी आता है। फिर ये एक नंबर छोड़ दो, ये 29 देखो 5 का स्क्वायर होता है 25 और 6 का स्क्वायर होता है 36, तो ये 5 और 6 के बीच में लाई करता है, तो ये या तो 56 का स्क्वायर होगा या 54 का होगा। अब 5 और 6 की प्रोडक्ट करोगे तो 30, तो ये 30 से छोटा है इसलिए ये 54 का स्क्वायर है, छोटे वाला नंबर लेंगे। एक ट्रिक ये भी है कि ये 2500 से कितना ज्यादा है, मतलब 416 ज्यादा है, लेकिन लास्ट के टू नंबर देखो 4 है तो 50 में 4 ऐड कर दो, मतलब 16 है 4 का स्क्वायर होता है तो ये 50। मतलब इतनी ट्रिक्स पे मत जाओ, इतनी मेहनत की कोई ये आईबीपीएस पीओ या एसबीआई पीओ का एग्जाम नहीं है कि आपको बरी की कट ऑफ इतनी जाती है और आपको बहुत स्कोर करना है। सेक्शनल कट ऑफ निकालनी है, थोड़ा एक ऐसा रेपुटेड सा स्कोर होगा तो फेज वन निकल जाएगा। मेहनत फेज टू पे करो, फाइनल मेरिट लिस्ट उसी से बननी है, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू प्लस फिफ्टी फोर होगी। अगर यहाँ पे देखूं y square is equal to two nine one six, अब रूट हम ले रहे हैं, रूट हम ले रहे हैं अब, तो that mean दोनों तरफ स्क्वायर रूट किया हमने, तो जब आप रूट लोगे तो उसकी दोनों वैल्यू आएंगी प्लस और माइनस, तो यानी कि प्लस माइनस फिफ्टी फोर, यानी इसका एक रूट प्लस फिफ्टी फोर होगा, एक रूट माइनस फिफ्टी फोर होगा। तो जब प्लस के साथ कंपेयर करूं तो x इक्वल है, और जब माइनस के साथ कंपेयर करूं तो x ग्रेटर है, तो यहां से आंसर बनेगा x is greater than equal to y, तो गिवन है ऑप्शन नंबर 4 के अंदर।
क्लियर है भाई, बात समझ में आई? तो इस तरीके से चीजों को आपको लेना है। यहाँ आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, question number eight, five root two x square plus x minus three root two is equal to zero. Five root two, five root two x square plus x minus three root two is equal to zero, ठीक है। अब देखो सम होना चाहिए इस इक्वेशन का वन, और जो प्रोडक्ट है वो होनी चाहिए minus three root two into five root two, यही होनी चाहिए। तो minus three into five minus fifteen root two into root two two, तो यानी ये माइनस का थर्टी बन गया। ये कब पॉसिबल है? जब एक रूट सिक्स होगा एक माइनस फाइव होगा, तो प्रोडक्ट इतनी बन जाएगी, सम इतना बन जाएगा। लेकिन जब आप इसके रियल रूट लोगे तो सिक्स से माइनस सिक्स हो गया, माइनस फाइव से प्लस फाइव, और divide by five root two, यहां भी फाइव रूट टू, तो ये दो रूट आ गए इस इक्वेशन के, ठीक है। अब सेकंड इक्वेशन देखो, eight y square plus ten y minus seven is equal to zero. तो eight y square plus ten y minus seven is equal to zero है, तो वाई स्क्वायर सम क्या होना चाहिए टेन, प्रोडक्ट होनी चाहिए सेवन इंटू एट माइनस का फिफ्टी सिक्स, ठीक है। अब दो रूट ऐसे सोचने जिनका सम ये पर, तो वो फोर्टीन और फोर है, लेकिन ये नेगेटिव है तो एक रूट नेगेटिव होगा एक पॉजिटिव होगा, लेकिन ये सम पॉजिटिव है तो बड़े वाली वैल्यू पॉजिटिव होगी, छोटे वाली नेगेटिव, ठीक है। ये अब इसके रियल रूट बनाओगे तो ये माइनस का फोर्टीन बाई एट और ये प्लस का फोर बाई एट। अब कंपेयर करो, सर ये रूट में आ गया, कैसे कंपेयर करें भाई? अगर रूट में आ गया तो कंपेयर करने का एक तरीका मैं बताऊंगा आपको कि कैसे करना है। लेकिन आप ये देखो इसका एक रूट नेगेटिव है एक पॉजिटिव है, और इसका भी एक रूट नेगेटिव है एक पॉजिटिव है, तो जब भी इस तरीके से दोनों का एक रूट नेगेटिव एक पॉजिटिव हो तो वहां पे नो रिलेशनशिप बनेगी। क्या बनेगी? नो रिलेशनशिप बनेगी, ठीक है। ये लेक्चर आपको अच्छा लग रहा है ना, मजा आ रहा है ना? बिल्कुल, तो मजा आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में पक्का बताना, मैं आपके फीडबैक का वेट करूंगा। अगर आप चाहते हैं कि ऐसी चीजें हम आगे वाले सेशन में भी डिस्कस करें, इसी तरीके से बढ़िया कंटेंट, बढ़िया कंसेप्ट, बढ़िया चीजें, तो कमेंट ज्यादा से ज्यादा होनी चाहिए इस लेक्चर पे, ठीक है। मैं देखना चाहता हूं कि आप अच्छा पढ़ना भी चाहते हैं कि नहीं। क्लियर है? चलो आगे बढ़े, नेक्स्ट देखो इस तरीके से भी क्वेश्चन आ जाता है। जब इक्वेशन क्या मैं क्या दे रखे हो, रूट्स दे रखे हूं, हालांकि आरबीआई ग्रेड बी में अभी तक नहीं पूछा गया, लेकिन संभावना है ना, अदर एग्जाम्स में तो पूछ रहा है तो यहां भी पूछ लेगा, पूछने में क्या परेशानी है। Given below are two equation, based on the given information you have to determine the root. अब आप कहोगे सर ये तो हमने कभी सीखा नहीं, भाई मैं हूं, मैं बताऊंगा आपको। देखो कैसे, पहली इक्वेशन है x square plus five root three x minus forty two is equal to zero, है ना। अब देखो दो रूट ऐसे सोचने हैं जिसका सम ये हो और प्रोडक्ट ये हो, ऐसे ही सोचने हैं। अब आप कहोगे सर रूट में तो हमने कभी सोचा ही नहीं, ऐसे कैसे सोच लें। तो मैं एक आपको शानदार सी ट्रिक बता रहा हूं, इसमें एक स्टेप और फालतू है। वो एडिशनल स्टेप क्या है कि यहां रूट थ्री से डिवाइड कर दो और यहां उसके स्क्वायर से। यहां रूट के अंदर जो वैल्यू है ना वो, ये रूट वाली वैल्यू हटा दो, ये लिख लिया सिर्फ सिंपल फाइव, और यहां रूट के अंदर जो वैल्यू है ना इससे उसको डिवाइड कर दो। रूट के अंदर क्या है थ्री, इससे डिवाइड कर दो तो माइनस फोर्टीन, ठीक है। अब दो रूट ऐसे सोचो जिनका सम ये हो और प्रोडक्ट ये हो, तो वो दो रूट सेवन और टू होंगे, लेकिन प्रोडक्ट नेगेटिव है तो एक रूट नेगेटिव होगा एक पॉजिटिव होगा, और अगर सम पॉजिटिव है तो बड़ी वैल्यू पॉजिटिव होगी या नेगेटिव होगी। तो ये आ गया जिसका सम ये होगा प्रोडक्ट ये होगी, लेकिन मुझे तो इसके लिए सोचना है ना, तो जो ये रूट वाली वैल्यू है इन दोनों के साथ चिपका दो, ये दोनों रूट होंगे, एक रूट होगा सेवन रूट थ्री, एक होगा माइनस का टू रूट थ्री। बस एक स्टेप फालतू है। क्या करना है, यहां से ये वैल्यू हटा दो सम के लिए और रूट के अंदर जो वैल्यू है इसको उससे डिवाइड कर दो। पहले इनके लिए सोचो, इनके लिए सोचने के बाद जो यहां रूट वाली वैल्यू थी ना ये इन दोनों के साथ लगा दो, वही आपके रूट आ जाएंगे। आप देख लो दोनों का सम बन रहा है फाइव रूट थ्री और प्रोडक्ट बन रही है माइनस फोर्टी टू, आप कैलकुलेट करके देख लो, ठीक है। अब जब आप एक्स के रियल रूट लोगे तो ये हो गया माइनस का सेवन रूट थ्री और ये प्लस का टू रूट थ्री, क्लियर है। तो x के दोनों रूट आ गए हमारे पास। अब दूसरी इक्वेशन उठाओ, y square minus eight root two y plus thirty that is equal to zero. अब दो रूट ऐसे सोचिए जिनका सम ये हो और प्रोडक्ट हो थर्टी। मैंने क्या बताया एक स्टेप कि ये रूट वाली वैल्यू हटा दो और इसको इस रूट वाली वैल्यू के अंदर जो रूट के अंदर जो वैल्यू है उससे डिवाइड कर दो। तो पहले ऐसी दो रूट सोचो जिनका सम माइनस एट हो और प्रोडक्ट ये हो, तो वो होंगे माइनस फाइव और माइनस थ्री। अब जब आप रियल रूट लोगे तो ये रूट वाली वैल्यू इनके साथ चिपका दो पहले, माइनस फाइव रूट टू और माइनस का थ्री रूट टू। और जब आप रियल रूट लोगे तो फिर दोनों का साइन चेंज होगा, ठीक है, और डिवाइड बाय वाई स्क्वायर के साथ कुछ है नहीं। अब कंपेयर करते हैं, जब आप कंपेयर करोगे देखो ये वैल्यू तो इन दोनों से छोटी है तो x तो लेस देन y हो गया, नेगेटिव तो छोटी है। जब इसके साथ कंपेयर करोगे ये टू रूट थ्री है और ये फाइव रूट टू है, तो x लेस देन y होगा क्योंकि फाइव रूट टू है टू रूट थ्री है, बहुत डिफरेंस है। जब इसके साथ कंपेयर करो देखो रूट थ्री होता है वन पॉइंट सेवन थ्री, ठीक है, रूट टू होता है वन पॉइंट फोर वन, क्लियर है। तो अगर टू रूट थ्री देखूं मैं तो two into one point seven three होगा भाई, तो दो तिया छः चौदह, तो थ्री पॉइंट फोर सिक्स बनेगा। और जब थ्री रूट टू लेंगे तो three into one point four one, तो ये फोर पॉइंट समथिंग बनेगा। तो ये वैल्यू फिर भी ग्रेटर है इससे, तो x जो है वो लेस देन y ही होगा। तो जो यहाँ पे राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर टू होगा आपका, ठीक है। इस तरीके से आपको चीजों को लेना है भाई।
बात समझ में आई? तो मुश्किल भी आएंगे यार क्वेश्चन, लेकिन हमें उनसे निपटना कैसे है। एग्जाम का क्वेश्चन हमारे हाथ में नहीं है कि एग्जामिनर कैसा पूछेगा, लेकिन उसे सोल्व करना अगर हम अच्छे से पढ़ के जाएंगे पहले तब तो पॉसिबल है ना। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये एक क्वेश्चन है, eight x square plus four plus two root two into x plus root two y square minus this. अब देखो, अगर आपने ये लेक्चर शुरू से देखा है और मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी कि अगर b और c ये पॉजिटिव है ये पॉजिटिव है तो इक्वेशन के दोनों रूट ये होंगे, ये नेगेटिव है ये पॉजिटिव है तो दोनों रूट पॉजिटिव होंगे। अगर आपको ये ट्रिक पता है तो आप दो सेकंड में इस क्वेश्चन का आंसर कर दोगे, क्योंकि ये भी पॉजिटिव है ये भी, तो इस इक्वेशन के दोनों रूट नेगेटिव होंगे, ये नेगेटिव है ये पॉजिटिव है, इस इक्वेशन के दोनों रूट पॉजिटिव होंगे। तो एक सेकंड में आंसर आ गया कि x is less than y है, तो ऑप्शन नंबर वन। एक सेकंड में यार ट्रिक्स की अहमियत है, लेकिन वो जेन्युइन होनी चाहिए, वो उन चीजों पे भी लगे जो एग्जाम में क्वेश्चन फॉलो किए जाते हैं। ऐसे नहीं कि यार कोई भी कहीं भी कोई भी किसी टाइप का सवाल हो ट्रिक चिपका दो। ट्रिक पर्पज नहीं है, आउटपुट पर्पज है। क्या एग्जाम लेवल का क्वेश्चन है तो अगर लगे, अगर हमारा हमारे लिए वो सही है तो सही है, समझ रहे हो। अगर वैसे भी अगर आपको इसके रूट बनाने हो ना इस इक्वेशन के, ये जो होता है ये रूट ही होते हैं। जैसे देखो फोर इंटू टू करोगे eight root two, eight into root two, तो ये जो यहाँ ब्रैकेट के अंदर वैल्यू दी होती है ये रूट ही होते हैं हमेशा। तो ऐसी इक्वेशन कभी भी आए तो ये चीज ध्यान रखना आप, ठीक है। चलो नेक्स्ट, अब थोड़ा डिफरेंट तरीके से भी पूछेगा एग्जाम में। पहले मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूं ताकि आपको ये भी तो पता चले ना कि जो मैं पढ़ा रहा हूं वो मैं ऐसे मैं आपसे वेग बात नहीं कर रहा हूं, मैं आपसे एग्जाम ओरिएंटेड बात कर रहा हूं, आपको ये यकीन तो होना चाहिए। तो ये क्वेश्चन देखो, ये RBI grade B 2021 का क्वेश्चन है, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा गया आपसे एग्जाम में, कंसीडर द फॉलोइंग पेयर, ये कॉलम वन है ये कॉलम टू है, which of the above pair is not correctly match. तो आप कैसे इसको सोल्व करोगे? तो चीजें वही हैं, फंडामेंटल्स वही हैं, समझ रहे हो ना, बेसिक चीजें वही हैं, लेकिन पूछने का तरीका चेंज हो गया। और अगर वो चीजें आप पहले से पढ़ के जाओगे तो एग्जाम में फिर आपको झटका नहीं लगेगा, आप सोल्व कर लोगे। देखो जैसे इस इक्वेशन के ये दोनों रूट हैं, तो देख लो भाई, अब देखो रिवर्स जाओ ना, थर्टीन सेवनटीन, तो दोनों का सम क्या थर्टी, लेकिन साइन चेंज हुआ होगा ना, तो यहां माइनस थर्टी होना चाहिए, तो माइनस थर्टी है यहाँ पे। और दोनों की प्रोडक्ट देखो सत्रह तीन इक्यावन और सत्रह और पांच बाईस, तो टू ट्वेंटी वन होना चाहिए, तो यहाँ टू ट्वेंटी वन भी है, तो that means ये तो करेक्टली मैच है। बट उसने पूछा है, ध्यान से पढ़ा करो, नॉट करेक्टली मैच। अब यहाँ पे देखो नाइनटीन और सेवनटीन का सम थर्टी सिक्स, लेकिन नेगेटिव होना चाहिए, वही है, दोनों की प्रोडक्ट भी यही है, तो ये भी करेक्टली मैच है, तो ये भी आंसर नहीं हो सकता यहाँ। लेकिन z is equal to this है, तो z की वैल्यू सिर्फ पॉजिटिव सेवनटीन आएगी, नेगेटिव नहीं आएगी, तो ये करेक्टली मैच नहीं है। तो that is why the answer is option number B.
Only three is the right answer. बात समझ में आई? तो ऐसे चीजें सोल्व होंगी। क्लियर भाई? तो ये एग्जाम में पूछने का स्ट्रक्चर रहता है, ठीक है। चलो देखो कुछ क्वेश्चन इस पे भी प्रैक्टिस करते हैं। जैसे देखो question number 12, select the correct match given in the option. तो आपको ये चीजें सेट करनी है, ठीक है। अब क्वेश्चन वही है लेकिन पूछने का तरीका यार वो अब आपसे एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछता है जिनमें टाइम लगे जानबूझ के, तभी तो 4.5 5 नंबर 7 नंबर नहीं आते एग्जाम में, क्योंकि क्वेश्चंस की को लेंदी बनाता जा रहा है, कैलकुलेटिव बनाता जा रहा है, तो सोल्व करना मुश्किल हो रहा है, समझ रहे हैं। लेकिन सोल्व करना है, ध्यान रखना, जब भी ऐसे क्वेश्चंस को सोल्व करना हो, पहली ट्रिक तो ये लगा के देखो बी और सी वाली, कि अगर ये पॉजिटिव पॉजिटिव है तो दोनों रूट नेगेटिव होंगे, ये नेगेटिव पॉजिटिव है तो दोनों रूट पॉजिटिव होंगे, क्या पता यहीं से ऑप्शन एलिमिनेट हो जाए, समझ रहे हो। देखो ये नेगेटिव पॉजिटिव है तो दोनों रूट इस इक्वेशन के पॉजिटिव होंगे, ये पॉजिटिव पॉजिटिव है तो दोनों रूट नेगेटिव होंगे, ये नेगेटिव पॉजिटिव है तो दोनों रूट पॉजिटिव होंगे। क्या इस बेस पे कुछ हो रहा है? देखो अगर मैं कंडीशन देखूं, difference of root is this, product of both root value is negative, both root are negative value. तो both root are negative value, तो नेगेटिव वैल्यू तो इसी इक्वेशन की है ना, तो बी तो एफ के साथ मैच होगा, बी तो एफ के साथ ही मैच होगा। तो आप ऑप्शन पे जाओ, पहले ए को एफ के साथ मैच किया है, लेकिन ए तो बी तो एफ के साथ, एफ तो बी के साथ मैच हो रहा है, तो ये एलिमिनेट हो गया। यहां जो एफ है वो फिर ए से मैच कर दिया, ये भी गया काम से। यहां जो एफ है वो सी के साथ मैच कर दिया, ये भी गया काम से। एफ सी के साथ कर दिया, ये भी, तो आंसर एक ही तो बच गया, ऑप्शन नंबर सी। इतने में ही हो गया हमारा क्वेश्चन। हमें यार अगर आपका बेसिक कंसेप्ट क्लियर है तो बहुत सारी चीजें तक आपको टाइम लगेगा ही नहीं यार। ये है ट्रिक, तो वो कोई ट्रिक नहीं है कि दो सेकंड में ये गुणा कर दो, ये नहीं यार, वो फिर एग्जाम लेवल की बातें नहीं होंगी, उसका कोई फायदा नहीं है। आप एग्जाम का पैटर्न समझो, ये ये मजेदार चीज है, जेन्युइन होनी चाहिए चीजें। सोल्व भी करना है, इन दोनों इक्वेशन को सोल्व कर लो। इस इक्वेशन को सोल्व करना आसान है, x square minus nineteen x plus seventy eight, क्या सी डी के साथ मैच करता है, यही चेक करना है ना। तो सम इतना होना चाहिए, प्रोडक्ट इतनी, तो माइनस थर्टीन और माइनस सिक्स बन गए, और दोनों रूट का जो डिफरेंस है वो सेवन है, और ये इसके साथ मैच कर रहा है, तो हो गया आंसर सोल्व, निकल गया क्वेश्चन बड़े आराम से, समझ रहे हैं। तो इस तरीके से आपको चीजों को लगाना होता है, ठीक है भाई। चलो next, the following equation must satisfy the condition y is less than x। अब ये देखो कितना अच्छा क्वेश्चन है, ये लेंदी इसलिए है ना क्योंकि एक तो आपको एक क्वेश्चन देगा उसमें दो इक्वेशन सोल्व करनी है। अब यहां पे आपको इक्वेशन सोल्व करनी पड़ेंगी छह, तो फिर तीन गुना टाइम तो लगेगा ही। अगर आप क्वाड्रेटिक इक्वेशन का एक क्वेश्चन सोल्व करने में एक मिनट लगाते हो तो इस क्वेश्चन को सोल्व करने में आपको चार मिनट लगेंगी। लेकिन अगर आपने ये लेक्चर शुरू से देखा है, अच्छे से देखा है, तो आपको इसको भी आप जल्दी सोल्व कर लोगे, इसमें भी कोई परेशानी नहीं है। ठीक है, चलो फिर बनाते हैं। मैं तो भाई डायरेक्टली सोल्व कर लेता हूं फटाफट से। देखो 21 108, मेरी कैलकुलेशन ठीक ठाक है, बारह निमा एक सौ आठ, ट्वेल्व नाइन जा वन जीरो एट होता है, तो इसके रूट बनेंगे माइनस ट्वेल्व माइनस नाइन, क्योंकि पॉजिटिव पॉजिटिव है तो नेगेटिव रूट बनेंगे। अब ये थ्री और ट्वेंटी एट है, तो रूट क्या बनेंगे भाई, सेवन और फोर, सेवन और फोर, दोनों की प्रोडक्ट ट्वेंटी एट, ये नेगेटिव है, लेकिन सम माइनस थ्री बनना चाहिए, तो इसलिए बड़ी वैल्यू नेगेटिव होगी, लेकिन जब बाद में साइन चेंज होगा तो ये पॉजिटिव बनेगा और ये नेगेटिव बनेगा। ठीक है, अब देखो ट्वेंटी एट नाइनटीन नाइन जा वन सेवेंटी वन होता है, तो इसके रूट बनेंगे नाइनटीन और नाइन, क्योंकि ये नेगेटिव है तो रूट पॉजिटिव बनेंगे। ये बनेगा भाई फिफ्टीन इंटू ट्वेल्व होता है, फिफ्टीन इंटू ट्वेल्व वन एटी होता है, तो माइनस फिफ्टीन और माइनस ट्वेल्व बनेंगे इस इक्वेशन के रूट। ये देखो अब ये ट्वेंटी वन और ट्वेंटी बनेंगे, प्रोडक्ट इतनी होनी चाहिए, सम इतना होना चाहिए, ट्वेंटी टू सॉरी ट्वेंटी टू ट्वेंटी की प्रोडक्ट ही फोर फोर्टी होगी, लेकिन ये नेगेटिव है ये पॉजिटिव है तो दोनों पॉजिटिव बनेंगे। अब यहाँ पे देखो तो सेवन और फाइव बन रहा है, सेवन फाइव या थर्टी फाइव, लेकिन ये नेगेटिव था तो बड़ी वैल्यू नेगेटिव होगी, बाद में वो पॉजिटिव हो जाएगी, तो इसके रूट ये बनेंगे। ठीक है, अब बाय ऑप्शन जाओ कि कहाँ पे मैच कर रहा है। ठीक है, बाय ऑप्शन आपको मैच करना पड़ेगा। पहला ऑप्शन है क्या सी और डी मैच कर रहे हैं कि जो y है वो लेस देन x है, ठीक है, y है वो लेस देन x है, तो कहां पे मैच कर रहा है, क्या सी और डी मैच कर रहा है? देखो ये सी के दोनों वैल्यू, ये देखो ना x ग्रेटर होना चाहिए y से, x ग्रेटर होना चाहिए y, 19 और 9 क्या इससे ग्रेटर है? बिल्कुल, ये दोनों तो नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है, तो ये हो गया सोल्व। अब दूसरा देखो जो c है क्या वो f से भी ग्रेटर है? C f से भी ग्रेटर है क्योंकि 7 से ग्रेटर है दोनों वैल्यू और माइनस फाइव से भी, तो ये ऑप्शन बिल्कुल सही है, यहीं पे काम खत्म। क्या a ग्रेटर है f से? A ग्रेटर नहीं है f से, क्योंकि ये तो दोनों नेगेटिव है और ये एक पॉजिटिव है, तो खत्म। क्या ओनली a, a ग्रेटर है e से? E से ग्रेटर नहीं है क्योंकि ये दोनों पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, तो राइट आंसर हो गया भाई। कहां दिक्कत है, बना पाओगे आराम से, ठीक है, लेकिन बेसिक जो कंसेप्ट है वो अच्छा और क्लियर होना चाहिए। क्लियर है, आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखो इस टाइप से क्वेश्चन भी, ये RBI Grade B 2021 का क्वेश्चन है। मैंने कहा था कि PYQ लेके करवाऊंगा बहुत अच्छे से, है ना। तो five x minus two y is equal to five और दूसरा है one plus x by y that is eight by five. और क्वांटिटी वन और क्वांटिटी टू दिया हुआ है तो हमें उसमें रिलेशन बनाना है। कितना अच्छा क्वेश्चन है, है ना। लेकिन एग्जाम में ऐसा लगता है कि ये पता नहीं क्या पूछ लिया यार उसने, एक्स और वाई कहाँ से आएगा, ये तो अलजेब्रा का क्वेश्चन है, इसमें तो ये कुछ नहीं लगेगा भाई मेरे। देखो यहाँ पे एक्स बाय वाई अगर वन उधर जाके माइनस हो जाए, eight by five minus one तो बचेगा थ्री बाय फाइव। अब एक्स की वैल्यू थ्री, वाई की वैल्यू फाइव, यहाँ पुट करके देख लो, अगर सेटिस्फाई हो गया तो ठीक है, वरना इनके मल्टीपल होंगे आगे। अब आप ये वैल्यू यहाँ पुट करते हो, five x, five into x कितना है three, minus two into y कितना है five, that is equal to five. तो ये fifteen minus ten is equal to five match कर गया, तो एक्स और वाई की वैल्यू यही होंगी। यहाँ पुट कर लो, देखो थ्री एक्स, थ्री एक्स कितना है थ्री प्लस वाई कितना है फाइव, तो नाइन प्लस फाइव कितना हो गया फोर्टीन। यहाँ देखो three y, three into five minus x कितना है थ्री, तो फिफ्टीन माइनस थ्री कितना हो गया ट्वेल्व। तो जो क्वांटिटी वन है वो ग्रेटर है क्वांटिटी टू से, तो जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए होगा। आंख बंद करके बता देंगे हम, लेकिन प्रैक्टिस होनी चाहिए, ठीक है, बातें पहले से पता होनी चाहिए, अच्छे कंटेंट पे अच्छा एफर्ट लगाओ, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये देखो ये लास्ट ईयर के क्वेश्चन है। लास्ट ईयर क्वाड्रेटिक इक्वेशन से चार क्वेश्चन पूछे गए थे। एक क्वेश्चन मैंने बहुत स्टार्टिंग में करवाया था, अब ये देखो तीन क्वेश्चन यहाँ पे है। In the following question three equation are given in variables x, third equation is equal to the sum of the first two equation. ये जो थर्ड इक्वेशन है इन दोनों के सम के बराबर है। You have to solve the question based on given information. अब आप देखो अगर इन दोनों का सम इसके बराबर है तो एक्स स्क्वायर के साथ जो भी नंबर होगा वो वो सम भी इसके बराबर होगा। तो यहाँ ए है, यहाँ ए है, यहाँ टू है, तो a plus a is equal to two, तो two a is equal to two, तो ए की वैल्यू क्या आ गई वन। अब यहाँ पे देखो बी थ्री और सेवन, तो b plus three is equal to seven, तो बी कितना आ गया भाई सेवन माइनस थ्री कितना फोर। अब यहाँ पे देखो four plus c, four plus c that is equal to root over forty nine minus thirteen, तो फोर प्लस सी ये हो गया रूट थर्टी सिक्स जो कि होता है सिक्स, तो सी की वैल्यू क्या सिक्स माइनस फोर टू। तो जैसे ही ये वैल्यूज आई ए बी सी की, क्वेश्चन तो सोल्व हो गया हमारा, जरूरत ही नहीं है। देखो पहला क्वेश्चन क्या है, what is the value of b plus c, तो बी कितना है फोर, सी कितना है टू, तो आंसर कितना सिक्स। ऐसे ही घबरा जाते हैं, पता ही नहीं होता है चीजों का, क्योंकि अगर पहले पढ़ के नहीं जाओगे तो नहीं होगा, और अहमियत नहीं देते हैं। ऐसा लगता है कि चलो क्वालिफाई तो करना है, कुछ भी पढ़ जाओ, नहीं होगा यार। अगर छह सात नंबर लेना मुश्किल हो रहा है तो क्वेश्चन सही में अच्छे पूछता होगा एग्जाम में, इस चीज पे ध्यान दो, ठीक है। नेक्स्ट है what is the product of the roots of the equation three.
इक्वेशन थ्री के रूट्स की प्रोडक्ट। अब इक्वेशन थ्री को सोल्व करो, two x square plus seven x plus six is equal to zero. अब सम होना चाहिए सेवन, प्रोडक्ट होनी चाहिए सिक्स इंटू टू ट्वेल्व, दो रूट क्या होंगे थ्री और फोर। जब रियल रूट लोगे तो दोनों का साइन चेंज होगा और दोनों को टू से डिवाइड करेंगे क्योंकि एक्स स्क्वायर के साथ टू है। तो अब बोल रहा है इनकी प्रोडक्ट क्या होगी, तो प्रोडक्ट क्या होगी minus three by two into minus four by two, तो टू टू जा फोर, नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव, तो कितनी होगी प्रोडक्ट थ्री, तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई। कहां मुश्किल है, लेकिन पहले से वो प्रैक्टिस होनी चाहिए, ठीक है। चलो देखो next, what is the square of the larger root of equation two. ये इक्वेशन है, ए की वैल्यू कितनी है हमारे पास, ए की वैल्यू वन है, तो इक्वेशन सोल्व करो, x square plus three x plus c is equal to zero. तो यहां से सम होना चाहिए थ्री और सी की वैल्यू, सॉरी सी की वैल्यू कितनी है टू, तो यहां पे कितना आ जाएगा टू। सम होना चाहिए थ्री, प्रोडक्ट होनी चाहिए टू, तो वन और टू होंगे वो तो। तो जब आप x के रियल रूट लोगे तो माइनस वन और माइनस टू होंगे, लेकिन उसने बोला कि लार्जर रूट का स्क्वायर, तो कई बार हम अंधाधुन होके माइनस टू का स्क्वायर कर देंगे, लेकिन थोड़ा सा आंख खोलो यार, ग्रेटर ये है यहाँ पे, तो माइनस वन का स्क्वायर करना आपको प्लस वन, तो option number A is the right answer. तो ये आपके RBI Grade B 2022 के क्वेश्चन है, ठीक है। घुमा फिरा के भी देगा आपसे एग्जाम में वो भी कुछ क्वेश्चन, मतलब मैं आपको इतना पढ़ा देना चाहता हूं इस लेक्चर में कि आपका कोई भी क्वेश्चन इससे ना फंसे एग्जाम में, एग्जाम में भाई, है ना, क्योंकि आपने जो सुबह सुबह डेढ़ घंटा इन्वेस्ट किया है उसके आउटपुट बहुत बेहतरीन होनी जरूरी है, ठीक है। और आप मुझे कमेंट करके बताना पक्का कि आपको ये लेक्चर कैसा लगा, क्या मुझे ऐसा ही कंटेंट पढ़ाना चाहिए, वो डिपेंड करेगा आपके कमेंट्स पे, फिर हम ऐसे ही डिस्कस करेंगे दूसरे लेक्चर्स भी, ठीक है। चलो next, read the following information carefully to answer the question that follow. In the following question an equation followed by some information is given, you have to choose best suitable option. मेरे पास ये इक्वेशन है x square minus twenty eight x plus k is equal to zero, root of the equation are a and b और a square is equal to nine b, तो ए और बी जो है वो ग्रेटर देन जीरो है। तो find the value of k, k की वैल्यू बतानी है हमें। अब देखो हमें पता है a x square plus b x plus c is equal to zero, ये एक इक्वेशन है। सम ऑफ द रूट, अगर इस इक्वेशन के रूट ए और बी है, ठीक है, अगर मैं ए और बी है इस इक्वेशन के रूट, तो सम ऑफ द रूट क्या होता है, बी बाई ए होता है माइनस का। अगर इस इक्वेशन के साथ कंपेयर करूं ठीक है, तो सम ऑफ द रूट क्या होगा, यानी a प्लस बी वो क्या होगा, minus minus twenty eight by A, यानी कि वन। सम ऑफ द रूट मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि सम ऑफ रूट्स क्या होता है, ये होता है sum of the roots minus of product of the root क्या होती है, सी बाई ए। तो यहां a प्लस बी आएगा 28 और equation sum product of the root क्या आएगी, A B is equal to होगा k बाय क्या वन, सी बाय ए तो वन है। तो हमें अगर k निकालना है तो हमारे पास ए बी की वैल्यू होनी चाहिए। तो a प्लस बी 28 है और a square is equal to है नाइन बी के, ये गिवन है यहाँ पे, ये देखो। तो अगर मैं यहाँ वैल्यू निकालूं b की तो a square by nine is equal to B हो जाएगा। तो अगर यहाँ पुट कर दें इसको, a प्लस बी की जगह पुट कर दिया a square by nine that is equal to twenty eight, तो ये हो गया nine A plus A square, नौ अट्ठे बहत्तर, नौ दूनी सोलह और सात तेईस, तो ये बन गई A square plus nine A minus two thirty two is equal to zero. Sum होना चाहिए नाइन, प्रोडक्ट होनी चाहिए ये, तो रूट बनेंगे ट्वेंटी वन और ट्वेल्व। क्या बनेंगे ट्वेंटी वन और ट्वेल्व। ये प्लस है तो ये बड़ा ये छोटा, लेकिन जब आप रियल रूट लोगे तो माइनस का ट्वेंटी वन और प्लस का ट्वेल्व। अब उसने कहा कि ए और बी जो है वो ग्रेटर देन जीरो है, तो ए की दो वैल्यू तो नहीं ले सकते, लेकिन ए और बी ग्रेटर देन जीरो है तो नेगेटिव वैल्यू नहीं लेंगे, ए की वैल्यू ट्वेल्व लेंगे। तो अगर ए प्लस बी ट्वेंटी एट है और ए की वैल्यू सॉरी ट्वेल्व है तो बी की वैल्यू क्या होगी, ट्वेंटी एट माइनस ट्वेल्व यानी कि सिक्सटीन। तो के क्या है, A B is equal to K है, तो ट्वेल्व इंटू सिक्सटीन करोगे, सोलह दूनी बत्तीस, तीन सोलह तीन उन्नीस, तो वन नाइनटी टू। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो आपके क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ठीक है, तो find the value of K, K की वैल्यू क्या होगी, ऑप्शन नंबर डी। बात समझ में आई? तो घुमा फिरा के अगर क्वेश्चन देगा तो आपका अगर बेसिक कंसेप्ट क्लियर है तो भी आप सोल्व कर लोगे। और कैसे क्वेश्चन दे सकता है, चलो देखो, देखो कितना शानदार क्वेश्चन है, पूछेगा एग्जाम में। Solve the given equations and find the relation between x and y. एक ये इक्वेशन है, एक ये इक्वेशन है, लेकिन इक्वेशन में b और a आगे, b और a पहले यहां से सोल्व करने पड़ेंगे, तो पहले इक्वेशन थ्री और फोर को सोल्व करेंगे तब जाकर के इक्वेशन वन और टू सोल्व होंगी। यार ऐसे ही तो देता है एग्जाम में, लेंदी बना के दे देगा। अब पहले इसको सोल्व करो, 135% of 480 plus A percent of 320 is equal to seven twenty eight. तो जब इसको सोल्व करोगे तो one thirty by five by hundred into four eighty, ऐसे ही सोल्व होगा, जीरो, फाइव से गया ट्वेंटी सेवन, फाइव से गया टू, टू से ट्वेंटी फोर, ये उधर जाके माइनस होगा। तो a by hundred into three twenty, ये भी कैंसिल कर दो, सेवन ट्वेंटी एट माइनस चौबीस सत्ता एक सौ अड़सठ, सोलह अड़तालीस, चौवन और चौंसठ, ठीक है। तो ये zero, twelve minus four eighty, तो ये फाइव से गया टू से गया फाइव, टू से गया सिक्सटीन, तो ए की वैल्यू आ जाएगी eighty into five by sixteen, तो ये गया पाँच, तो ए की वैल्यू आ गई ट्वेंटी फाइव। अब यहाँ से दूसरी क्वेश्चन उठाओ, four sixty four divide by twenty nine into ten plus one twenty six is equal to b plus two fifty six. तो ये ट्वेंटी नाइन से कटेगा वन, फिर बच गया सेवनटीन, फिर गया सिक्सटीन, तो वन सिक्सटी और वन ट्वेंटी सिक्स, तो बी की वैल्यू क्या होगी भाई, वन सिक्सटी और वन ट्वेंटी सिक्स हो गया टू से टू एटी सिक्स, और ये टू फिफ्टी सिक्स इधर माइनस हो जाएगा, तो बी की वैल्यू आ गई थर्टी। अब यहां पुट होंगी ये, तो इक्वेशन वन बनेगी four x square plus two a x, a कितना है twenty five, twenty five into two, तो ये बन गया फिफ्टी एक्स, और ये माइनस का hundred and sixteen is equal to zero. Equation two भी देखो क्या बनेगी, three y square plus three b y, b कितना है thirty into three ninety y plus fifteen a, तो पंद्रह पाँच पचहत्तर, पंद्रह दूनी तीस सैंतीस, that is equal to zero. तो यानी ए और बी की वैल्यू पुट करो इसमें तो फिर वो कन्वर्ट हो जाएगा, समझ रहे हैं। अब इन दोनों इक्वेशंस को सोल्व करो, लेंदी तो है ही लेकिन थोड़ी कैलकुलेशन अच्छी होगी और आपको बेसिक कंसेप्ट पता होंगे, रूट कैसे जल्दी निकालते हैं ये वो, तो बना लोगे आप आराम से, अदरवाइज मुश्किल है भाई, है ना। तो चलो फिर सोल्व करते हैं, देखो कि क्या क्या चीजें यहाँ पे बन सकती है, ठीक है। तो बनाते हैं, पहले तो ये टू से टू से टू से सोल्व भी हो रहा है, अगर इसको टू से पूरी इक्वेशन को दोनों तरफ डिवाइड कर दूं तो two x square plus twenty five x minus fifty eight is equal to zero. अब दो रूट ऐसे सोचो जिनका सम ट्वेंटी फाइव हो, प्रोडक्ट हो minus fifty eight into two यानी माइनस हंड्रेड एंड सिक्सटीन, तो वो दो रूट होंगे ट्वेंटी नाइन और फोर। अब ये प्रोडक्ट नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है, तो बड़ा रूट पॉजिटिव छोटा रूट नेगेटिव, तो दो रूट ट्वेंटी नाइन और माइनस फोर होंगे। तो जब आप x के रियल रूट लोगे तो अब इक्वेशन ये नहीं है, ये है, तो रियल रूट लोगे तो माइनस का ट्वेंटी नाइन बाई टू और प्लस का फोर डिवाइड बाई टू, समझ रहे हो, प्लस का फोर डिवाइड बाई टू। अब यहां से देखो ये डिवाइड हो रहा है थ्री से, तो ये y square plus thirty y, ठीक है, और ये थ्री से बनेगा तो वन ट्वेंटी फाइव। अब देखो प्रोडक्ट ये होनी चाहिए, सम ये होना चाहिए, तो ट्वेंटी फाइव और फाइव बन गया। तो जब y के रियल रूट लोगे तो माइनस का ट्वेंटी फाइव और माइनस का फाइव, क्लियर है? अब देखो सिंपली ये जो रूट है ये तो दोनों से बड़ा है क्योंकि ये नेगेटिव है वो पॉजिटिव है, लेकिन ये जो रूट है इसको कंपेयर कर लो एक्स और Y, minus twenty nine by two का मतलब है माइनस फोर्टीन पॉइंट फाइव, तो माइनस फोर्टीन पॉइंट फाइव को अगर इन दोनों रूट से कंपेयर करूं, माइनस का ट्वेंटी फाइव माइनस का फाइव, यहाँ ये ग्रेटर है यहाँ ये ग्रेटर है, कोई भी रिलेशन बनेगा ही नहीं, तो आंसर हो गया ऑप्शन नंबर फाइव। तो जब इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे ना तो थोड़ी कैलकुलेशन अच्छी होनी चाहिए। मैं आपको पहले से ही प्रिपेयर कर रहा हूं, मिल सकते हैं आराम से, हर टाइप की चीज डिस्कस कर लो ना। डेढ़ घंटा लगा, हम पूरे पूरे कंसेप्ट में से निकल गए कितना अच्छे से, एग्जाम लेवल, PYQ, सब चीजें, ठीक है। चलो एक क्वेश्चन और देखें next. If A and B are the roots of the equation then find out the equation whose root are this. कितना अच्छा क्वेश्चन है, हमें बनाना आना चाहिए। हमने देखो, मैंने कहा कि हमें, जैसे आपको ध्यान हो, मैंने कहा था कि अगर मेरे पास एक इक्वेशन अल्फा बीटा है तो इसके ऐसे बनते हैं root x minus alpha x minus beta that is equal to zero, यही बनता है ना, ठीक है। और जब हमने इसको सोल्व किया था तो ये आया था x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta is equal to zero. और ये क्या था, सम ऑफ रूट्स था। ये क्या था, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स था, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स, ठीक है। तो पहले हम ये निकाल लें टू ए और टू बी की वैल्यू, तो इस इक्वेशन में पुट कर देंगे तो नई इक्वेशन बन जाएगी। लेकिन ए बी कहां से मिलेगा, यहां से, क्योंकि ए बी इस इक्वेशन के रूट हैं। तो पहले ए बी की वैल्यू निकालो, तो x square plus five x plus six is equal to zero, तो सम होना चाहिए सिक्स और ए प्लस बी होना चाहिए फाइव और ए बी होना चाहिए सिक्स, तो वो टू और थ्री बनेंगे। जब रियल रूट लोगे तो माइनस टू और माइनस थ्री बनेंगे। तो ए की वैल्यू आ गई माइनस टू, बी की वैल्यू आ गई माइनस थ्री। लेकिन हमें तो एक ऐसी इक्वेशन बतानी है जिसके रूट्स होंगे टू ए और टू बी। तो टू ए कितना, टू इंटू माइनस टू तो माइनस फोर, टू बी कितना, टू इंटू माइनस थ्री तो माइनस सिक्स। तो इस इक्वेशन के रूट अल्फा और बीटा की वैल्यू माइनस फोर माइनस सिक्स है, यहां पुट कर दो तो वो इक्वेशन बन जाएगी जिसके रूट होंगे टू ए और टू बी। तो x square minus alpha, alpha यानी एक रूट कितना माइनस फोर, दूसरा कितना माइनस सिक्स, प्लस ये एक्स तो है ही, अल्फा बीटा यानी minus four into minus six that is equal to zero. तो एक्स स्क्वायर माइनस और ये माइनस का टेन प्लस का हो जाएगा ten x, minus minus plus twenty four. तो ये वो इक्वेशन होगी जिसके रूट टू ए और टू बी होंगे। तो यानी कि option number three is the right answer. कहां मुश्किल है, लेकिन अगर ये पता ही नहीं होगा तो मुश्किल है। फिर एग्जाम में अगर डिफरेंट क्वेश्चन भी आया तो नहीं बना पाओगे।
बेसिक फंडामेंटल क्लियर होने जरूरी है, ट्रिक भी आनी चाहिए, लेकिन वो ट्रिक एग्जाम ओरिएंटेड हो, ऐसे ही नहीं कि मैं बता रहा हूं ट्रिक है तो लगा लो, लेकिन क्या आपके एग्जाम से उनका कोई कनेक्शन है, तभी वो आपके लिए यूजफुल है। इन चीजों पे ध्यान दो, एग्जाम लेवल का पढ़ो, ठीक है भाई। चलो, तो ये एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क है। अगर आपको ये पिछला क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया तो आप इस क्वेश्चन का परफेक्ट आंसर देंगे, ठीक है। तो ये आप लोगों के लिए होमवर्क क्वेश्चन है, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। क्लियर है? चलिए, तो थैंक यू वेरी मच, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया सेशन से जुड़ने के लिए। लेकिन एक मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से, अगर मैं आप लोगों के लिए इतना अच्छा कंटेंट लेके आ रहा हूं, इतना जबरदस्त पढ़ा रहा हूं, तो आप सभी को ये, ये आप प्रोमिस करिए अपने आप से, क्योंकि अगर मुझे एक मोटिवेशन चाहिए कि मैं इतना अच्छा कंटेंट पढ़ाऊं आपको, इतनी सब चीजें पढ़ाऊं, तो मुझे भी एक मोटिवेशन चाहिए। और उस मोटिवेशन के लिए आप सभी को कमेंट सेक्शन में मुझे बताना है कि क्या आपको ये कंटेंट अच्छा लगा, क्या हमें सारे लेक्चर इसी तरीके से लेने चाहिए। अपना अपना फीडबैक सच्चे मन से। अगर आपको अच्छा नहीं लगा, आपको लगा कि नहीं सर आप तो ऐसे ही कुछ ही क्रिटिसाइज करो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अपने मन से एक सवाल करना, क्या ये एग्जाम लेवल है, क्या यहाँ पे मैंने आपको अच्छा कंसेप्ट पढ़ाया, अगर पढ़ाया है तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताना कि आपको इस सेशन में क्या अच्छा लगा। अपना अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में जरूर देना, आपके नेक्स्ट सेशन के लिए बहुत अच्छा होगा। जितने आपके अच्छे कमेंट आएंगे, जैसा आपका फीडबैक आएगा, नेक्स्ट लेक्चर भी हम वैसे ही आपके लिए लेकर के आएंगे, ठीक है। तो उम्मीद करूंगा कि ये सुबह की जो सुबह सुबह गुड मॉर्निंग वाली चाय के साथ ये जो लेक्चर आपको मिला है, ये आपके लिए एक बड़ा जो है वो एक वो होता है ना टारगेट अचीव करने के लिए, लक्ष्य हासिल करने के लिए एक बड़ी अपॉर्चुनिटी आपके लिए साबित होगी। अब आपको कुछ नहीं करना, आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन कहीं से पढ़ने की जरूरत नहीं है, मैंने इतना पढ़ा दिया आपको, इससे बाहर नहीं आना, किसी भी एग्जाम में नहीं आता, आरबीआई ग्रेड भी छोड़ो, समझ रहे हो। तो आपको अब सिर्फ प्रैक्टिस करनी है, तो कहीं से भी आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए, लेकिन क्वेश्चन एग्जाम ओरिएंटेड ही होने चाहिए, ठीक है। तो उम्मीद करूंगा कि यह सब आपको अच्छा लगा होगा। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए कैसा लगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में इसी जोश और उत्साह के साथ, ठीक है भाई। तो अगला जो नेक्स्ट लेक्चर होगा वो फ्राइडे को सिलोगिज्म का होगा। एक क्वांट एक रीजनिंग, एक क्वांट रीजनिंग, ऐसे चलाएंगे हम। तो वीक में तीन दिन आपको ये क्वांट और रीजनिंग के सेशन मिलेंगे, मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे। ये क्वांट और रीजनिंग के मिलेंगे, बाकी के तीन दिन आपको जो है वो डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश के मिलेंगे मॉर्निंग एट ए एम पे, ठीक है। चलो, तो आप सबका भी बहुत बहुत शुक्रिया। कमेंट करके जरूर बताइए होमवर्क क्वेश्चन का आंसर भी और ये सेशन आपको कैसा लगा, ठीक है जी। चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Bye bye, take care, thank you very much. जय हिंद, जय भारत।